Hello everybody, welcome to Magnet Brains, मैं हूँ Anisha, आपकी अपती English Educator और आज मैं start करने वाली हो class 12 की जो आपकी elective book है जिसका नाम है kaleidoscope उसका chapter number 2 start करने वाली हूँ, जिसका नाम है the mark on the wall अब ये जो आपका chapter है, काफी lengthy chapter है, 10 page का round chapter है तो मैंने उसको 2 parts में divide किया हुआ है, part number 1 and 2 और आज chapter explanation का part number 1 cover करूँगे मैं, इसके बाद part 2 separately and then summary separately and then NCRD question and answers, MCQs, so on, ठीक है So let's begin with a chapter, लेकर उससे पहले हम पढ़ेंगे about the author कि किसने हमारा ये chapter लिखा है, so Virginia Woolf is the author of this chapter the picture which you could see on my left hand side, इनका birth year 1882 में हुआ था and death year 1941 में हुई थी, let's read about her ये एक novelist थी, याने novels लिखती थी, उपन्यास लिखती थी और essayist याने कि क्या लिखती थी, निभन्द लिखती थी ये कहां बड़ी हुई, एक literary atmosphere में बड़ी हुई है याने कि इनके घर के आस पास का जो वातावरन सब है, एक literary atmosphere है family, सब English and writing से कही न कहीं जोड़े हुए थे और, she was educated in her father's extensive library तो इनके father के एक बड़ी इसी library थी और यहीं पर इनका education हुआ था अपने father के under अपने husband के साथ, Virginia ने hogarth press start करी जो बहुत successful publishing house बन गया था उस जमाने का इनकी novels में, जो Mr. Dalloway नाम का एक Dalloway and to the lighthouse, she experimented with a new technique particularly new ways of capturing the flow of time तो इनकी जो novels है, उसमें Mrs. Dalloway करके character है जो की काफे famous रहता है and lighthouse, यह almost एक इनकी novel का नाम था जिसमें इन्होंने 9 A techniques experiment करी थी कि कैसे flow of time को capture किया जाए, यहने समय कैसे बीचता जाता है बोले तो birth, then adulthood, मदब इस तरीके से flow of time होता है flow of time इन्होंने पूरा इसमें experiment किया यह यकीन मानती थी कि जो हमारे experiences होते है life के experiences होते है, वो actually extreme, एक river, एक नदी की तरह बहते है हम जैसे इस दुनिया में आये, हमारी आग खुली हम पैदा हुए और तब तक हमारी death नो गई, जितने हमारी life में अनुभव हमने किये हैं, जितने experiences हमने face किये हैं वो सब एक river की तरह बहते हैं, यह चले जाते हैं, flow of time अगेन वोई चीज, और यह जो ऐसे आज हम पढ़ने वाले हैं यह क्या record करता है fleeting impressions and delicate shades of mental experience fleeting का मतलब क्यों होता है, lasting for a very short time कोई ऐसी चीज जो थोड़ी सी ही देर के लिए आपके दिमाग में रहती है तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, कि जो हमारी author है Virginia Woolf वो बहुत सारी mental experience करती है यहने बहुत सारी दिमाग से related, imaginations, कालपनिक चीज़े experience करती है जो उनके साथ बहुत थोड़ी देर के लिए रहता है पहले कुछ experience करती है, फिर suddenly उनका thought change हो जाता है किसी और चीज़ पर, फिर वो किसी और object की तरफ देखती है उनके experience change हो जाता है, अलग thoughts आने लगते है तो उस तरीके का deep imagination से related यह पूरा chapter है अब इस chapter की एक-एक line बहुत important है क्योंकि easy नहीं है बहुत सारे difficult words भी है, इस chapter में तो ध्यान से पढ़िएगा और समझने की कोशिश करेगा समझ में ना आये तो rewind करना, फिर से सुनना, ना समझ आये तो फिर से rewind करना और सुनना लेकिन समझ में जरूर आ जाएगा कहीं कहीं पर थोड़ी difficulty होगी समझने में मैं कोशिश करूँगी कि अपनी easiest and simplest language में आपको यह chapter explain करूँ अब यह जो chapter है, यह हमारी राइटर ने लिखा था, फर्स वर्ल्ड वर के टाइम पर, और इस chapter में एक anonymous lady है, याने एक ऐसी औरत, पूरा जो lady है, एक ऐसी औरत है, जिसका कोई नाम नहीं दिया गया है बस ऐसी बतलब वो अपने मूँ जबानी नरेट कर रही है, पूरी story, तो यहाँ पर जो lady है, उसने अभी अभी एक नए घर में, एक नए विला में shift हुई है और वहाँ पर वो देखती है कि यह middle of January का महीना है, याने समाव winter season है और present year, याने उस जमाने में जबी chapter लिखा गया होगा, पर यह present year में January के बीच का महीन है और जैसे ही इस नए घर में वो आती है, और वो एक wall एक दिवार के ओपर देखती है, तो वहाँ पर एक mark होते है याने दिवार पर कोई निशान बना हुआ रहता है एक date fix करने के लिए एक इंसान को याद रखना बहुत जरूरी होता है, कि उसने क्या देखा अच्छा हमने देखा था, हाँ तब देखा था, उस दिन ये तारीक थी, इसलिए उसने भी middle of January बता दिया इसको ऐसा लगता है, ये fire के बारे में सोचती है steady film of yellow light upon the page of my book, याने वो देखती है कि वहाँ पर fire है क्योंकि European countries में क्यों होता है, ठंड बहुत रहती, तो एक fire place होता है घर में आग की येलो light होती वो पड़ रही थी, the three chrysanthemums in the round glass bowl on the mantelpiece और इसने देखा कि chrysanthemums नाम के जो ये flowers होते है, इस तरीके के populous color के garden flowers होते है ये ऐसे mantelpiece के उपर पड़े हुए थे, अब mantelpiece के होता है, इस तरीके का एक English houses में आप देखो के तो ऐसे platform बना रहता है, जहां पर नीचे fireplace होती है, ऊपर लोग ऐसे pots रखते हैं, pots में इस तरीके के flowers decorate करके रखते हैं, और usually इसके उपर बहुत खुबसूरत सी wall होती है, जिसमें लोग portraits, pictures, paintings बगरे लगाते हैं तो वो कहती है कि मैंने देखा fire place थी, घर में काफी घरमा हट थी, और ये fire place की येलो लाइट है मेरे books पर पढ़ रही थी, यहां पर mantelpiece, इस चीज को mantelpiece कहते हैं, इसके ओपर मैंने chrysandumum's नाम के जो flowers है, इसको मैंने सजा के रखा हुआ था यहां पर, वो ऐसा बोलती ही glass wall में तो वो बतारी कि हाँ, यह winter का time रहा होगा, इस वज़े से इतनी घर में warm थवगरे है, we had just finished our tea, और अभी अभी थंड का मौसम था, तो हमने अभी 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 पनी cigarette smoke कर दे थी, जब मैंने पहली बार, wall पे for the first time, वो mark देखा, मैंने अपनी cigarette smoke कर रही थी, मैंने देखा कि वहाँ पर वाल पे कोई mark है, कोई एक second लिए इनकी नजरे लॉज हो गई याने stay हो गई, रुख गई एगदम से कि अरे यह mark किस चीज़ का है, and that old fancy of the crimson flag flapping upon the castle tower, came into my mind, fancy का मतलब यहाँ पर क्या है, fancy का मतलब है, यहाँ पर imagination आपकी कलपना, crimson का मतलब क्यों होता है, कोई चीज जो बहुत dark red color की होती है, Cavalcade का मतलब क्यों होता है, a large group of people on the horses moving for a ceremony, जब बहुत सारे लोग गोडों पर सवार रहते हैं, जैसे की red knights, याने गोडे जो England की आर्मी में, जैसे red color का dress pen की गोडों पर रहते हैं, अपनी आर्मी में सवार रहते हैं, उनको और वो जैसे किसी ceremony के लिए जा रहे होते हैं, उ इसमें से ऐसा लग रहा था कि वो कोई आग जैसे निकल नहीं रही हो, वो जैसे ऐसा लग रहा था कि कोई flag, लाल red color का flag लहरा रहा हो, अब ये लाल red color, गोडे पर सवार, लोग ऐसा लग रहा था, वहां से निकल रहे हैं, ये वो क्यों imagine करें, क्योंकि ये story first world war के time की है, त flag, red color, ये सब कहीं न कहीं war को represent करते हैं, तो ऐसा लग रहा था कि वो आग नहीं जल रही, कोई dark red color का flag किसी castle, किसी महल के tower पे इस तरीके से लहरा रहा हो, और ऐसा लग रहा था कि जो black rock याने जो काले-काले पत्थर साइड में पड़े हुए, ऐसा लग रहा था, उनके उप the sight of the mark interrupted the fancy, तो वो कहती है कि जो मैं fancy कर रही थी, यानि ये flag वगरे, गोडे वगरे, जो मैं imagine कर रही थी, suddenly मेरी imagination को interrupt किया, disturb किया, किसने, इस wall के mark ने, जैसी मैंने देखा, तो मेरी जो fancy, मेरी imagination disturb हो गया, और मेरा ध्यान कहाँ चला गया, wall के उस mark पे चला गया, और ये जो म imagine कर रही थी, ये automatic fancy था, यानि, automatically जब भी आप कोई चीज़ देखता, आप imagine कर नहीं लगते हो, made as a child perhaps, यानि जैसे चोटे बच्चे नहीं होते हैं, कुछी भी imagine करते हैं, जो देखते हैं, सोशनी लगते हैं, exactly उसी तरह भी ये speaker कर रही थी, जो mark था, वो छोटा सा round mark था, black upon the white wall, यानि, पूरी दिवार white color की थी और चोटा सा black color को उस पर ये mark था, about 607 inches above the mantelpiece, तो mantelpiece से 6-7 inch उपर ही था, ये mark, how readily our thoughts swarm upon a new object, lifting it a little way as ants carry a blade of straw, so feverishly and then leave it, feverishly का मतलब यहां पर कोई बुखार से नहीं है, feverishly का यहां पर मतलब है anxiety, tension और excitedness, okay, तो writer यहां बोलती है, यहां जो speaker है, हो बोलती है, कि कितनी जल्दी हमारे जो thoughts है, हमारे जो विचार है, एक object को देखा, फिर वहां से दूसरे object पर चलेगा, यानि अगर मैंने इस चीज को देखा, तो मेरे thoughts यहां चलने लगए, फिर मेरी नजर यहां आई, तो मेरे thoughts फिर change हो गए, फिर कुछ और देखा, कोई और object देखा, तो मेरी नजर और मेरे thoughts चेंज हो गए, तो writer कहती है, और speaker कहती है, कि कितनी जल्दी हमारे thoughts ऐसे होते हैं, जैसे, चीटियां जैसे, चोटे-चोटे तिन के तहनी उठा कर कहीं जाती है, फिर रखती है, फिर उठाती है, दूसरी आकर फिर रखती है, फिर दूसरा तहनी उठाती है, रखती है, एक्जाक्ली उसी तरह हमारे thoughts भी lift हो रहे हैं, हम उठा रहे हैं अपने the miniature of a lady with white powdered curls तो अब writer जो speaker है यहां पर वो imagine कर रही है कि यह जो hole हुआ हुआ है दिवार पर वो किसी nail किसी nail जो होती है nail and hammer उससे nail का वहाँ पर hole हो गया है लेकिन वो किसी picture यानि किसी तस्वीर को लगाने के लिए definitely नहीं किया गया होगा यह किसी miniature को यानि किसी छोटी size की picture को लगाने के लिए कोई nail से यहां पर hole किया गया है दिवार पर अब वो imagine करी कि जो miniature है जो छोटी सी photo है यह किसी lady के लिए रखी होगी उस इंसान ने जो पहले इस घर में रहता होगा अभी वो नए घर में आये उसकी photo लगाने के लिए लगाया होगा और वो imagine करी उस lady को की वो lady कैसी होगी उसके powdered curls होगे powder जैसे white color को होता है तो white color के बाल जो curly होंगे और powder dusted cheeks यहने बहुत सारा make-up white color को उसके cheeks पे लगा होगा और जो उसके lips होंगे वो red carnations जैसे होंगे carnations एक तरीके के flowers होते है pinkish reddish color के तो red color के dark lipstick लगी होगे उस lady को तो यह सब वो imagine कर रहे है यह सब उसने देखा नहीं है नहीं वहाँ पर कोई photo लगी होई है a fraud of course for the people who had this house before us would have chosen pictures in that way an old picture for an old room तो वो कहती है यह fraud of course है fraud याने कोई यहां पर जूट या फरेब नहीं वो यह कहना चारी है कि यहां पर मुझे ऐसा गलत लग रहा है कि यहां पर कोई photo वोटो लग रही होगी लेकिन जो लोग यहां पर रहते होंगे उन्होंने इस old room के हिसाब से कोई old picture ही लगाई होगी उन्होंने और इसी तरीके के that sort of people लिखा न यहां पर कि इसी तरीके के वो लोग रहे होंगे काफी interesting लोग होंगे वो लोग और मैं भी जब उनके बार में सोचती हूं तो ऐसा ही सोचती हूं और यह जो place है काफी queer है काफी strange काफी अजीब सी place है क्योंकि दुबारा कोई लोग यहां पर नहीं आना चाहेंगे क्योंकि अजीब सी place है बहुत never know what happened next और फिर speaker कहती है कि मुझे नहीं पता बाद में क्या हुआ होगा उन्होंने किसकी photo लगाई होगी यहां पर मुझे नहीं पता वो यह घर इसलिए छोड़ना चाहते थे क्योंकि वो अपना style of furniture change करना चाहते थे so he said he कौन याने पहले जो मकान मालक यहां रहता था वो एक male था एक man था तो उसने speaker से बोला कि वो वो उसका यह बोल रहा था speaker से कि उसका ऐसा विचार है उसका ऐसा opinion है कि art should have ideas behind it कि जो भी आप art जो भी आप color से related अपने घर में चीज़े लगा रहे हो जाए paintings हो pictures हो कोई furniture हो कुछ भी decorative item हो उस color के पीचे कोई ना कोई idea कोई लॉजिक कुछ reason होना चाहिए ऐसे आप कुछ भी उठा के अपने घर को decorate मत करो when we were torn ascender, ascender torn ascender मतलब जब आप बुरी तरीके से चकना चूर हो चुके हो तो emotional जब आप कहीं न कहीं तूट चुके हो तो उनका ही कहना है कि भाई जैसे और यह उस वक्त वो सोच रही थी जब कोई एक बूडी लेडी उनके घर में आई चाय डाल रही थी और पीछे एक यंग मैन था हो सकता है उनका husband, speaker का वो पीछे tennis ball hit कर रहा था घर के पीछे वाले garden में यह सब activities उनके आसपास हो रही थी जब वो यह सारी चीज़े imagine कर रही थी आप बस इतना समझिए कि जो नया घर जो नया विलेच नया विला उसमें वो रहने आई थी वो काफी suburban तक काफी boring सी जगा थी पर बोरिंग सी जगा में वो एक mantle piece के सामने खड़ी हुई है इस सब चीज़े imagine कर रही है जहां पर वो lady आ रही उसको चाय सफ कर रही है पीछे कोई young man जो है वो tennis wall खेल रहा है back garden में तो all these things are activities are happening there लेकिन फिर उसका ध्यान कहा जाता है उसी mark पर जो wall पर होता है वो उसके बार में फिर से सोचती है और बोलती है कि मैं इसके बार में sure नहीं हूँ कि ये किसी nail का nail से ठोकी गई कोई hole हुआ है दिवार पर वो सोचती है ऐसा नहीं है क्योंकि जो hole है अगर nail का hole करते तो काफ की बड़ा hole है तो फिर वो सोचती है मुझे खड़े होके अभी वो चैर पर बैठ हुए फिर वो सोचती कि मुझे खड़े होके देखना चाहिए और पास से देखना चाहिए 10 to 1 10 to 1 मतलब प्रॉबबली मुझे देखना चाहिए विल्कुल 10 मतलब दूर है और 1 तक यानि कि वो hole है कि क्या है I shouldn't be able to say for certain और वो कहती है कि यह मुझे बिल्कुल surety के साथ नहीं कहना चाहिए क्यों क्यों कि कोई भी चीज अगर एक बार हो गई है तो वो हो गई है किसी को नहीं पता कि वो कैसे हुई कब हुई कहां हुई तो यहां पर between the lines meaning समझे कि राइटर यहां क यहीं चीजों के deep में चले जाओ गुसने की कोशिश करो matters में लेकिन जो चीज हो गई सो गया आप उसको बदल नहीं सकते चीक है oh dear me the mystery of life और यही life है यही life का आपका रहस्य है the inaccuracy of thought और यही thoughts में inaccuracy याने सही चीज़ें नहीं आती हमारे the ignorance of humanity कभी कभी लोग इतना गलत करते हैं कि बिल्कुल inhuman हो जाते है humanity याने इंसानियत को ignore कर लेते हैं गलत चीज़ें कर लेते हैं फिर सोचते हम इसको चेंज करें हम इसको positively change करें पर ऐसा नहीं हो सकता जो चीज हो गई सो गई दिवार पर जो हो गया बड़ा चोटा कितना भी वह हो गया मेरे पास जाके देखने से कोई चोटा साइस का नहीं हो जाएगा वो जो हो गया सो हो गया कब हुआ कैसे हुआ वो नहीं पता किसी को यह life के कुछ misfreeze होती है जिनको हम solve नहीं कर सकते तो अब राइटर यहां बोलती है कि मैं एक चीज बता दू कि हमारे जितने भी possession जो चीज हमारी है जिसको हम पुझेस करते हैं जैसे हमारे घर हमारे पैसे हमारे वेल्थ हमारी चीज है वोतियां कि हमारी जो जो हमारी चीज है हम पर झांटरूल नहीं है कार आझ है कल तूट गई Palestine हो गया कुछ भी पैसा हाथ में आज है कल नहीं है you don't know तो हमारे खुद के पुसे से पुसेशन पर भी हमारा इतना हक नहीं है तो हमारी लाइफ पर जिन्दगी पर हमारा हक कैसे हो सकता है हम अपनी लाइफ को कंट्रोल में कैसे ले सकते हैं यह जो लाइफ है यह एक एक डिं में बहुत सारी चीजे खोते हैं उसमें से सबसे पहली चीजी होती बिगनिंग याने शुरुवात पॉर एक बच्चा इस दुनिया में पैदा हुआ दस दिन का हुआ तो शुरू के दस दिन उसने खो दिये डाजेंट मैटर वह भी बच्चा यह दस दिन पुराना पैदा हु यहाने सबसे रहस्ति में ही लॉस हमारी लाइफ का हमारी बिगनिंग का लॉस है ओके वट कैट पुट नौ वट रैट वोट निबल थ्री पेल ब्लू कैनिस्टर बुग बाइनिंग तूल्स अब यहां पर जो यह जी है वो साइलेंट है इसलिए इसको नौ रीट कर रहे है जब एक कैट कोई चीज को बाइट करती है चबाती तो उसे हम कहते है नौ और जब एक चोटा सा रैट याने चूहा कोई चीज निबल करता है याने चोटे-चोटे पीसेज लेता है चोटे-चोटे बाइट लेता है किसी खाने की चीज को उसको हम कहते है निबल कर रहे है और canisters याने बड़े-बड़े जो metal के याने लोहे के containers, बड़े-बड़े संदूख, डबबे होते हैं, उनको हम canisters कहते हैं. तो यहाँ पर simply एक चीज़ बोलना चारहे हैं, कि cat क्या खाएगी, चूहा क्या खाएगा, किस डबबे में से निकाल के कौन सी किताब को वो लोग कुतरेंगे, हमें नहीं पता. तो between the lines का meaning यह है, कि life में कब क्या हो जाए, कब किस की death हो जाए, कब writer खुद के लिए पर सुचनी कि कब मेरी death हो जाए, मुझे नहीं पता. यहने चूहा या बिल्ली यहाँ पर आके डबबे में से कौन सी किताब को कुतरेंगे, हमें नहीं पता भाई, वो तो animals कुछ भी आके पहले कुतर सकते, यहने, चबा सकते. एक्जाक्ली लाइफ में कब क्या हो जाए, हमें नहीं पता, कब किस की death हो जाए, खुद मेरी भी death हो जाए, कब हो जाए, ऐसा writer सोचती है, वो उनको नहीं पता, यहने, कोई भी चीज आपके control में नहीं है. फिर और सारी list of things हमारी writer हमें यहाँ पर बताती है, जो उन्होंने अपनी life time में खो दी है, जैसे bird cages, याने birds को रखने के cages है, उस जमाने में लोगों के लिए, यह सारी चीज़े बहुत valuable होती थी, the iron hoops, hoops याने large iron rings, बड़े-बड़ी लोहे के जो rings होती है, यह सारी Queen Anne, उस जमाने में Queen Anne हुआ करती थी, उनका coal scuttle, coal scuttle के होता है, एक metal container होता है, इस तरीके का, एक metal का container होता है, जो थोड़ा सा sloping होता है, याने इस तरीके से, यह ऐसा sloping जा रहा है, तो इसमें क्या होता था, coal अगरे रखते थे लोग, ताकि इसको घर में जो लोगों की fire place होती थी, उसमें रखे और domestic fire जला है, तक ही घर में थोड़ी गर्माहट हो जाए, तो Queen Anne का coal scuttle, the bagatel, bagatel यह एक game, जो दिख रहा है, एक board game होता है, bagatel, इसमें numbers वगरे होते हैं, और ऐसे चार corners होते है, बहुत सारा, उस जमाने का कुछ game होता है, तो यह जो board है, एक hand organ, जो मूँ से बजाने वाला बाजा होता है, एक हाथ से बजाने वाला बाजा होता है, उसको हम hand organ कहते है, तो कहते है, कहते है कि all gone and jewels too, कहते हैं, यह सारी चीजे, bird cages, iron hoops, यह सारी चीजे, मैं एक lifetime में इंसान खो देता है, यहाँ तक ही jewels, यहने हीरे मोती जवारात भी, opals and em यह precious stones होते है, green blue color के precious stones होते है, यह सब खो दिये, what a scraping pairing, a fair it is to be sure, scraping का मतलब something damaging, कोई ऐसी चीज दो damage हो गई, यह बरबाद हो गई है, और pairing का मतलब कहते है, removal, यहाने वो हट गई है, तो यहाँ बता है, यह वो सारी चीजे हैं हमारी life में से, इतनी सारी चीजे हैं, जो damage हो गई, और हमारी life से remove हो गई, तो अब बचता है, जब इनसान को बगवान के पास जाना रहता है, तो इनसान नेकड जाता है, बिना कपडों के जाता है, कपड़े तक नहीं बचते, तो यह सारी चीजें क्या है, तो हम इन सब चीजें को अपने control में लाने की कोशिश ना करे the wonder is that I have any clothes on my back and I sit surround by solid furniture at this moment so he says I wonder I am amazed that I am sitting here and I have a lot of furniture and my back on my back or my tongue is a cloth and my back on my back or my tongue is a cloth and my back on my back this is all but at this moment it is right now I do not know what I do so this is the writer if one wants to compare life to anything one was likened to be being blown through the tube at 50 miles an hour landing at the other end without a single hairpin in one's hair if you have a very good thing to say that if you want to compare your life with something to do so you compare a tube with a big tube and it is filled with the air and it is 50 miles distance cover 1 hour and it is a lot of speed travel around 1 hour and it is such a place you land on a place you land on a place where you wear a hairpin that is a single hairpin that will not be saved in the end or you compare your life with a tube which is a tube which is very speed from here and when it comes to a place and when it comes to from here you have to find your face the hairpin of one's hairpin of one's hairpin also exactly life this is you life is momentum in life you have to go to the birth of one's hair you get to the birth of the blood you have to reach your home from your wife and the body of one's hairpin and it is gone on you live your life with an hour and you have to go to shot out at the feet of God entirely naked और जैसे ही आप भगवान के पैरों पे पहुचे भगवान के घर पे पहुचे तो आप इंटारली नेके याने बिना कपड़ों के पहुचे आप अपना कपड़ा भी यहां से वापिस नहीं ले जा सकते तंबलिंग हेड ओवर हील्स इन दा आसफोडेल मेरोज लाक ब्राउन पेपर पासल्स पिच्ट डाउन शूट इन पोस्ट ओफिस अब आसफोडेल क्या है आसफोडेल एक काइंड ओफ फ्लावर है यह जो पिक्चर देख रहे हैं यह एक आसफोडेल की पिक्चर है अब पु फिर लगाना भी इस बंदा बैठा हुआ है वो इसमें पारसल डालेगा वह ट्यूप से ट्रांसफर होके इस बंदे के पास आएगा यह स्टैंपिंग कर देगा तो एक पारसल जैसे एक जगह से दूसरी जगह पहुचता है एग्जैक्ली हम भी इस दुनिया से उस दुनिय चले जाते हैं याने हमारी पूरी लाइफ है यहां वो जमीन जो आफटर लाइफ की होती है याने यहां पर हम कि आफ्टर लाइफ में पहुच गाना उस दुनिया में पहुच गये जो मरने के बाद होती है जिसको किसी ने नहीं देखा जिसको न मैं उसा और न हमारी रैटर ने रही सिने किसी यह भी नियल लेकिन होती है ऐसा बोला जाता है कि आफ्टर लाइफ होती है तो तंबलिंग हेड ओवर हील याने कि लुड़कते पड़ते इस दुनिया से हम उस दुनिया पर लोग की दुनिया में कहीं पहुच जाते हैं जैसे कि पुराने जमाने में पोस्ट ओफिस में एक रूम से दूस दोडता है तो इसकी पूछ के बाल जह सपीड में पीछे की तरफ उडाते हैं उस स्पीड शेम यहां से वहां पहँचते हैं सपीड का बताये जरहें यहाँ पर में जो वर्ड है वो है सपीड कि हमारी जो लाहिफ है बहुत सपीड में घृए है तो to express the rapidity of life और यहीं explain करते हैं rapidity of life याने की life की कितनी speed है शुरू होती कब बड़े हो जाते हैं कब बढ़े हो जाते हैं मर गए खतम कहानी the perpetual waste and repair also casual also haphazard perpetual का मतलब क्यों होते है continuous कोई चीज continuously हो रही है और haphazard का मतलब confusion जिसमें समझ में नहीं आ रहा कि कोई particular plan है की order है क्या है confusion वाला state है तो यहां पर writer कह रही है कि यह जो life की speed है याने कि जो waste and repair है waste and repair बोले तो क्या याने कि यह जो death and birth का जो भगवान ने यह खेल बनाया है यह continuous है याने एक इंसान की death होगी फिर वो जनम लेगा फिर वो मरेगा फिर जनम लेगा इस तरीके से हर इंसान की life में यह perpetual चीज है याने continuously waste and repair याने death होगी फिर वो birth लेगा फिर death होगी रिपेर लोगी और यह बहुत कादेख में करा इंसान मैं कक वागा नीजक्ट कि यहां से घंट कर मों होगा आफे डीकॉड नहीं है कब आफटरलाइफ अंस होथि ए क्या होता है वाहां पे इसके बारे में क्षाओध में क обяз the the cup of the flower as it turns over deluges one with purple and red light अब यहां पर green stocks के ओते हैं जो यह green color के डंडियां होती है इसको हम green stocks कहते हैं इसके उपर देख लीजिए कोई flower type का लगा हुए तो यहां पोला जा रहा है कि slowly जब आप green stocks को pull करते हो तो उपर जो cup of the flower जो उपर flower लगा हुए यानि यह नीचे से जमीन से ग्रों के ऊपर हुआ है यानि जब यह मरेगा तो यानि जब इस flower की इस stock की death होगी तो यह गिरेगा और कहां गिरेगा जमीन की तरफ गिरेगा यानि टरन ओवर हो जाएगा और डिल्यूज वो जाएगा यानि डिल्यूज व्यों जाएगा डी और हो जाएगा आफटर लैफ में अभी तक कि यह लाइफ में और जाब यीं गिरेगा दर्द लकातंते जाहिए नाई जिंद्धित मतलब इसकी आफ्टर All should one not be born there as one is born here यानि यहां इस जिन्दगी में जहां हम जिन्दा है यहां पर हम जनम लेते हैं और यहीं पर हम मरते हैं लेकिन जो आफ्टर लाइफ में पॉच जाते हैं मौत के बाद वाली की जो हमारी लाइफ है महां पर कोई जनम नहीं लेता वहां पर कोई मरता नहीं है मरने के बाद क्या होता है किसी कोनी पता बट जनम AND Maren Death and birth यह सब यह सब इस life में ४ासिभल है ना कि after life में कुछ पासिबल है और जब हम यहां पर पैदा होते तो यहां हम बहुत helpless होते है, एक छोटा सा बच्चा जब पैदा होता है, तो वह helpless होता है, यानि कि वो खुद से कुछ नहीं कर सकता है, 10 दिन का, 15 दिन का बच्चा वो खुद कुछ नहीं कर सकता, speechless, छोटा सा एक पैदा हुआ बच्चा बोल करके ढूंडने की कोशिश करता उसको कोई बतानी सकता ना उसको समझ में आता है अधक टोस ऑफ दे जाइंट्स जाइंट्स हैने हम अडल्स हम अडल्स के पैरो पैरो में छोटा सा बच्चा जिसको कुछ नहीं आता तो यह सब इस लाइफ में पॉसिबल रिना की आफ्टर ल और यह बताया जाता है कि 50 साल यह 50 साल के बाद जब तुम बढ़े हो जोगे तो बहुत सरी चीजें ऐसी होगी कि जिसमें तुम कंडिशन में नहीं तुम वह चीजें नहीं कर पाओगे तो उसको यह ज्यान धीरे-धीरे मिलते और फाइनली उसके डेथ हो जाती है ओके तो there will be nothing but spaces of light and dark कहा देर मतलब यह कहा की बात हो रही है यह after life की बात हो रही है जब death के बाद अब एक after life एक परलोक वाली जिंदगी में जब आप पहुत जाओगे तो वहां कुछ भी नहीं होगा बस space खाली जगाएं होगी जहां पर light and dark होगा यहाने जहां अच्छी आत्म यह जो इस तरीके से जो stem होती थी जो हमने flower देखा था तो इसको हम stocks कहते हैं तो चाहे light या dark याने चाहे अच्छी आत्मा या बुरी आत्मा दोनों किस से connected है अपने पिछले जनम के कर्मों से connected है जिसको thick stocks का नाम दे दिया है and rather higher up perhaps हो सकता है उससे भी उपर कुछ उन्हों पर blots का मतलब क्या है blots का मतलब होता spot of something specially by ink और paper याने paper पर या दिवार पर जब ink स्याही का कोई spot कोई दबबा या कोई निशान होता है उसे हम blot कहते तो अब writer यहां पर कुछ जो speaker है वो कुछ imagine कर रही कर रही उसकी imagination हम लोग पढ़ रहे और imagine करते करते जब वो दिवार पर जो mark है जिसको पहले वो एक hole एक गड़ा समझ रही थी कि भाई nail से hammer से तोड़े से किसी ने गड़ा कर दिया है अब वो इसको समझने लगी है कि यह कोई blot है यह कोई hole नहीं है यह कोई blot है blot याने ऐसा लग रहा है उसको कोई ink का धपा है ink का कोई spot है यह कोई hole नहीं अब उसकी imagination change हो गई और फिर वो धीरे धीरे जैसे जैसे देखती जा रही है वो बहुत definite होता जा रहा है उसको clearly दिखता जा रहा है और फिर वो बोलती है फिर पता नहीं वो क्या बनेगा I don't know what और यह तीन dots लगा दिये इन तीन dots को हम कहते ellipses Englishman को कहा जाता है ellipses ellipses या ने dot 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 लगा दे कि मुझे और भी कुछ लिखना था बट मैंने नहीं लिखा है तो यहाँ पर भी हमारी जो speaker है उसको बहुत सारी चीज़े उसको समझ में आ रहे है कि क्या है क्या नहीं है लेकिन कईने कई वो confused है तो उसलिए उसने बोल दिया I don't know what तो हमें यहाँ पर यह समझ में आए कि पहले वो होल समझ रही थी उस डिवार पे उस मार्क को अब वो एक ब्लॉट याने एक इंक का स्वाट समझ रही है ओके तो अब वो यह समझ रही है आगे देखते है and yet that mark on the wall is not a hole at all और अब वो clearly बोल रही कि जो डिवार पे मार्क है वो होल नहीं है not a hole substance से कुछ सियाही है उससे वो ऐसा गोला गोला spot बना दिया है जैसे कि कोई रोज लीफ लेफ्ट ओवर from the summer and I am not being very vigilant housekeeper तो वो कहती है कि पुराने यहाँ पे जो लोग रहते थे इस घर में उन लोगों ने शाथ summer time से ही सफाई नहीं करी है और कोई rose plant की कोई leaf रह गई और ऐसा लग रहा है उस leaf को dip करके किसी चीज में वहाँ पे ऐसा इंक से spot बना दिया गया है और वो कह रहे है जैसे कि आप देख रहे हो मैं कोई vigilant housekeeper तो हूँ नहीं याने कोई इतनी careful कोई housekeeper नहीं हूँ इतनी कोई साफ सफाई तो मैं घर की रखती नहीं हूँ और देखो तो से mental piece पे कितनी dust कितनी धूल जमी हुए जैसे कि the dust with they say buried Troy three times over only fragments of pots utterly refusing annihilation as one can believe तो अब mental piece पे जो धूल जमी हुए उसको देख अब उसका ध्यान speaker का उस धूल पे चला गया और धूल से वो imagine कर रहे है कि ऐसी तो धूल ऐसे लग रही है ट्रॉय क्या है ट्रॉय एक तर्की में एक प्लेस है तर्की नाम की country में एक जगा का नाम ट्रॉय है वहाँ पर यह जो जगा थी यह धूल और dust से बरी हो गई थी तीन बार धक गई थी याने completely covered हो गई थी और वहाँ पर fragments निकले थे जब archaeologist वगर उने ढूंडा वहाँ पर बहुत कुछ research करी तो वहाँ पर fragments याने की remains निकले थे किसके pots के याने चोटे-चोटे मटकों के जो utterly याने completely refusing annulation थे याने state of being completely destroyed तो तीन बार ये ट्रॉय नाम की जगह धूल से पूरी भर गई खतम हो गई ये जगह और जब ढूंडा गया तो आप पॉट्स निकले और वह पॉट्स ऐसे निकले जो completely सही थे याने डिस्ट्रॉइड नहीं थे बरबाद नहीं हुए थे बिल्कुल सही थे वन कैन बिलीव और आप बिलीव कर सकते हैं सोचो तीन बार जगह खराब हो गई और उसके बाद भी पॉट्स सही के सही निकले तो ये इस डस्ट को उस प्रॉय जग की जगह का जगह से डस्ट पॉर्ट को देख रही है कभी लाइफ को करी बस इसकी imagination जहां जहां जारी है वैसे वैसे से हमको यी पूरिया ऐसे समझाते जा रही है देट्री आउटसाइड विंडो टैप्स बेरी जेंटली अंदप पेन अगेन एलिप्स अब यहां पर यह जो speaker है कुछ नहां कुछ और अच्छे से तो कहीं न कहीं वो इमाजन कर रही और यह जो पेड़ का जो यह ठकराना है विंडो पे इस एकदम से इसका ध्यान भटका दिया इसकी इमाजनेशन एकदम तूट गई अभी डॉट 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 मतलब और इमाजन करना चाहती थी तो वह कह रही थी मैं एक चीज से दूसरी चीज तक easily इधर उधर अपने thoughts टेर करूं कभी इस बारे में सोचूं कभी इस बारे में सोचूं जहां मन करें उस चीज के बारे में सोचूं without any sense of hostility hostility मतलब किसी के खिलाफ कोई भी negative feelings नहीं है मेरे मन में मस मझे बिना किसी disturbance के अपना imagination करते रहना है मुझे कोई disturb ना करे और any obstacle ना ही कोई रुकावट के I want to sink deeper and deeper में अपनी imagination में बहुत गहरा और गहरा डूबना चाहती हूं सोचना चाहती हूं away from the surface surface याने उपर की बात तो कहते ही मुझे उपर उपर की बात, उपर उपर की एकादो की बात में मेरे कोई interest नहीं है मुझे तो deep thinking में interest है with its hard separate facts याने जो surface याने उपर उपर की बाते होती है उसमें बहुत separate facts हैने कुछ सचाही है बता दी जाती है कि ऐसा है लेकिन मुझे तो in-depth thinking करनी है और सोचना है कि ऐसा है तो क्यों है? facts के बार में और research करनी है लेकिन मुझे अब इस पेड ने disturb कर दिया तो steady myself let me catch hold of the first idea that passes Shakespeare फिर धीरे से उसने अपने आपको steady किया और अपने आपको slow down किया और इसने फिर से imagine करना imagination उसके mind में आना start हो गई और जो पहला idea उसके दिमाग में आया वो था Shakespeare अब Shakespeare कौन है महान राइटर है हम सबको पता है अब Shakespeare का thought इसके mind में क्यों आया क्योंकि इसके जस्ट पहले वाला thought इसके mind में था उस ink spot के बारे में जो दीवार पर सोच रही थी कि होल है फर बाद में उसने सोचा होल नहीं है ये तो कोई ink का spot है अब ink इंक से कौन लिखता है इंक से writers लिखते है अपनी कहानिया लिखते है अपनी novels लिखते है तो क्योंकि ink spot उसने सोचा और ink spot से उसके mind में किसके imagination आने लगी अलग-अलग writers के बारे में लेखकों के बारे में जिसमें से उसका पहला खयाल Shakespeare के बारे में आया वेल, he will do as well as another जैसे Shakespeare करता है वैसे another दूसरे writers भी ऐसा ही करते होंगे कैसा करते होंगे? A man who sat himself solidly in an armchair and looked into the fire so a shower of ideas fell perpetually from very high heaven from through his mind perpetually मान वाइं, continuously तो वो ये कह रहा है कि मान लो एक आदमी ऐसा है जो अपनी armchair आमचेयर ये नॉर्मल चेयर जिस पर से आपनी arm को रख सकते हो उस पर आराम से बैठ है और solidly बैठ है और वो fire में देख रहे है ये फायर प्लेस को देखे जा रहे है उसके mind में continuously ideas आते जा रहे है continuously उपर heaven से आने समझें उपर स्वर्क से उसके नमाग में खयाल opinions ideas आते जा रहे है फिर उसने अपना जो forehead है अपने हाथ पे इस तरीके से रख दिया और एक सामनी open door है जिसमें से लोग उसको देख रहे हैं तो ये जो scene बाहर के लोग देख रहे हैं कि एक writer है उसके mind में ideas आ रहे हैं फिर वो ठक के उसने अपना सर हाथ पे इस तरीके से रख दिया ऐसा लग रहा है समर्स में जब शाम किसा में लोग ठक जाते हैं तब लोग ऐसा करते हैं तो ये जो imagination है Shakespeare के बारे में ऐसा करते हुए ये बहुत डल बहुत बोरिंग लग रहा है हमारी speaker को और वो कहती है तो historical fiction तो history history की realistic बाते नहीं है और इसमें मुझे कोई भी जादा interest नहीं आ रहा है boring चीजों में मुझे interest नहीं आ रहा है वो कहती है कि मैं तो ये wish करती हूं मेरी तो ये इच्छा है कि मैं तो कोई बहुत pleasant track में जाओं याने कुछ ऐसी imaginative track ऐसे imaginative रास्ते बें जाओं जो कि बहुत बढ़िया हो जो directly जिसमें reflecting credit upon myself याने मैं इसमें वह imagination करूं जो मुझे अच्छा लगता है जो मुझे अच्छा लगता है बहुत सारे writers क्या करते हैं बहुत सारे ही writers वह सारी चीज़े imagine करते हैं जो उनके mind में आती है फिर उन सारी imagination को अपनी किताब में उतारते और market में publish कर देते तो इससे उन्होंने क्या किया जो वह सोच रहे हैं जो उनके ideas हैं उन्होंने market में publish कर दिया लेकिन ये speaker क्या चाहती है ये speaker चाहती कि मैं जो भी imagine करूं वो मुझे credit करे मैं जो मुझे अच्छा लगे मैं वह सब imagine करूं for those are the pleasantest thoughts और क्योंकि वो मेरे जो thoughts होंगे मेरे सबसे pleasantest याने सबसे अच्छे thoughts होंगे जो मैं अपने लिए सोच रही हूं मुझे किसी और के लिए सोचने की जरूरत नहीं है and very frequent even in the minds of the modest mouse colored people modest का मतलब यहां पर क्या बोला गया है not talking too much about their own qualities वो लोग जो बहुत ज़्यादा अपनी qualities के बारे में बात नहीं करते वो लोग जिनको अपनी तारीच सुनना पसंद नहीं और mouse colored people यहने चुहे का कैसा color होता है थोड़ा सा whiteish brownish color जैसे foreigners का color होता है वैसा तो वो अपने आपको modest कह रहे है कि मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो अपने imaginations अपने views को लोगों के साथ share करूँ और हम जैसे mouse colored people यहने थोड़ा lime light में जिनको आना अच्छा नहीं लगता लो रहते हैं अपने में रहते हैं मैं उस तरीके की हूं और मैं genuinely मुझे बिल्कुल नहीं पसंद कि जब लोग मितलब जब मुझे बिल्कुल नहीं पसंद अपनी तारीफ सुना लोग मेरी तारीफ करते हैं मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता क्यों क्योंकि they are not thoughts directly praising oneself that is the beauty of them they are thoughts like this तो वह कहती कि जो मैं हम अपने लिए thoughts सोचते हैं वो directly हमें ही praise कर रहे हैं और यह thoughts किस तरीके के होते हैं आई यह next slide पर देखते हैं किस तरीके के वो thoughts होते हैं and then I came into a room फिर वो imagine करते करते घूमते फिरते एक घर के विला के उसी किसी कमरे में चली जाती है वहाँ पर दे याने वहाँ पर जो घर के लोग होंगे जो speaker का husband होंगे जो भी वहाँ पर लोग होंगे वो botany के बारे में discuss कर रहे होंगे botany याने की plants की जो study scientific study होती है उसके बारे में study कर रहे थे तो इसने उन लोगों से बोला कि मैंने एक flower उगते हुए ग्रो होते हुए देखा है dust heap पर याने जमीन में से नहीं याने धूल के धेरी पे से मैंने एक फूल को उगते हुए देखा है अपने पुराने घर में जहां Kingsway में हम रहते थे street का नाम है तो फिर वो कहती है कि वह जो सीड उस फ्लावर का जो सीड जो भी जो था उसको तब कब बोया था राइन ऑफ चाल्स फर्स के टाइम पर याने जब King Charles फर्स थे उनके रूल जब उनका राच था उस जमाने में उस सीड को बोया होगा अब दूसरे लोग जो सकमरे में मौझूद थे उसने उन्होंने question कैसे what flowers grew in the rain of Charles I? I asked sorry इसी ने फिर से इसी ने second question किया उन लोगों से इस lady ने पूछा दून लोगों से कि Charles I जो हमारे king थे उनके राइन याने उनके राज में कौन से फूल उगा करते थे इसने उन लोगों से पूछा क्योंकि वो लोग botany के बारे में study कर रहे तो उनको knowledge था but I don't remember the answer उन लोगों ने इसको कोई answer भी बताया लेकिन इसको वो अब answer याद निया रहा कि क्या वो answer था tall flowers with purple tassels to them perhaps and so it goes on तो फिर और बाते discussions आगे बड़ी तो उनने बताया कि लंबे flowers grow होते थे कुछ purple tassels याने उसमें purple करकी कुछ लटकन रहती थी tassels hangings रहती थी कुछ इस तरीके से and it goes on of a discussion चलता रहा तो इस तरीके से वो कुछ अपने experiences share करें and the time I'm dressing up the figure of myself in my mind अब यह वो time के बारे में बता रही है जब यह अपने figure को याने figure और myself का मतलब क्या याने अपनी figure को याने अपनी छवी को अपनी दिमाग में किस तरीके से बना रही है याने myself का मतलब यह है कि अपने बारे में अपने character के बारे में अपनी personality के बारे में अपने attitude के बारे में यह किस तरीके की इंसान है उसके बारे में यह अपने mind में सोच रही है lovingly, बहुत अच्छे से सोच रही है, इसको बहुत प्यारा लग रहे है अपने बारे में सोचना steadily, slowly in a secretive manner, धीरे धीरे हारा मारम से अपने बारे में research कर रही है और secretive manner में किसी के साथ अपने thoughts को share नहीं कर रही not openly adoring it, और अपने खुबसूरत thoughts के बारे में openly तारीफ नहीं कर रही दूसरे लोगों से ये, क्यों? क्योंकि अगर इसने किया, तो I should catch myself out and stretch my hand at once for book and self protection, याने कि वो कह रही है क्योंकि अगर मैंने अपने thoughts दूसरों के साथ share कर दिये, याने समझो मैंने अपने बारे में एक किताब लिख दी और वो किताब books shelf पे marketों में बिक्ती हुई मुझे मिलेगी फिर मुझे खुद में खुद को ढूढने की जरुद नहीं पड़ेगी, मुझे अपना हाथ stretch करना पड़ेगा किसी book shelf में और अपने आपको किसी किताबों के shelf में ढूंड़ना पड़ेगा जैसे कि दूसरे writers और दूसरे लेखा करते हैं वो अपने thoughts को लिखते हैं और market में books publish करके बेच देते हैं तो सब लोग उनके बारे में जानते तो उनको अगर अपने बारे में पढ़ना है तो वो अपनी book उठाते खुद को नहीं पढ़ते पर वो कह रही ही नहीं मुझे तो अपने अपको अपने अंदर imagine करना है books में खुद को publish नहीं कर देना इंडीड याने ट्रूली सच में यह इट इस क्यूरियस हाव इंसान बहुत जानने का इच्छोग रहता है कि कैसे इंसान अपनी खुद की इनको तो लोग पूचते हैं फॉरिन में लोगों को हर जगा शेक्सपेर को लोग पूचते हैं तो कहती है मैं नहीं चाहती कि मुझे कोई idolatry करे मेरी कोई पूजा करे मैं अपने अंदर protect करके रखना चाहती हूँ अपनी image को और any other handling that could make it ridiculous और too unlike the original to be believed in any longer और it is not so very curious after all तो वो कहती है कि बस यह बहुत ridiculous बात है कि जब आप अपनी image protect नहीं कर रहे और बाहर और आपके फिर thoughts original नहीं रह जाते जादा लंबे समय क्लिए original नहीं रह जाते क्योंकि पूरी दुनिया के पास आपके thoughts पहुच जाते हैं और यह matter बहुत importance का है great importance का है फिर वो example देती कि suppose the looking glass smashes अब यहाँ पर looking glass का मतलब क्या है mirror आइना जिस glass में आप देख रहे हो उसको अब looking glass कहते हो तो वो कह रही है मान लो कोई looking glass है कोई आइना है दरपण है उसके उपर किस चीज की reflection पढ़ रही है green color के बड़े से forest की बहुत सुन्दर से नजारे की हरे हरे जंगलों की उस दरपण के उपर परचाई पढ़ रही है यानि mirror में green forest की image दिख रही है अब मान लो कि वो looking glass smash हो गया अब वो जो मेरा रहे वो तूट गया चूर चूर हो गया तो वो जो image उसके उपर पढ़ रही थी green forest की वो disappear हो जाएगी यानि चूर चूर हो जाएगी तूट जाएगी and the romantic figure with the green forest all about is there no longer और जो romantic सा figure था green forest का जो दरपण पे आईने पर पढ़ रहा था वो तूट गया हतम हो गया but only that shell of a person which is seen by other people what an airless shallow bald prominent world it becomes तो यही बात बोली जारी कि जब एक इनसान जिस तरीक से वो beauty चली गई यहने बोला जारी कि green forest की image पढ़ रही थी mirror पे mirror तूटा image चली गई लेकिन जो beauty थी green forest की reality में वो अभी भी actually exist करती जब भी आप उस forest में जाओगे घूमने या आप देखोगे तो आप वो beauty को experience करोगे लेकिन जब एक इनसान एक mirror के सामने खड़ा होता है मिरर तूट जाता है तो हर इंसान के बाहर एक शेल होता है उसने अपना एक शेल बना के रखा हुआता है अंदर से वह इंसान कुछ और है बाहर से एक शेल है तो जब मैं mirror के सामने खड़ी होंगे और mirror तूटता है तो समझो क्या तूटा वह शेल तूटा याने उस वक्त जो मैं सोच रही होंगी वह चीज तूटी मैं actually मैं reality में मैं जो हूँ वह अभी भी मेरे अंदर alive है और जब इंसान airless हो जाता है याने जब इंसान के अंदर से emotions खतम हो जाते है वह shallow हो जाता है बिलकुल उसके अंदर depth नहीं होती गहराई नहीं होती उस इंसान के अंदर wild हो जाता है याने समझो surface से खतम हो जाता है गंजा जिसको हम बोलते हैं प्रोमेंट याने जो फेमस वर्ल्ड है दुनिया है समझे वो उसका पार्ट बन जाता है क्योंकि दुनिया में सभी ऐसे है अब वर्ल्ड नॉट टू बी लिव दिन फिर यह दुनिया ऐसी बन जाती है जब वहां रहने लायक नहीं बचता क्योंक फिर फेल जैसे हम एक दूसरे को बहुत सारी भीड़ वाले लोगों को ओमिबसे में लिते अंडर ग्राउंड रेलियुज चैशन पर मिलते हैं तो हम एक दूसरे को समझो मिरर में देख रहे हैं याने उसने मुझे देखा तो मैं उससे हेलो हाई हावाय करें एक शेल दिख चुक्रेट को क्ली उपने क्या वाले के सामने एक्सिप्रेस, नहीं कर रहें हो, क्योंकि आप नहीं उनको जानते हो, आप का उन से कोई ले ना देना नहीं, सिरूometर। बस में मेटरों पर मिल गए तो आपने उनसे उतनी ही रखी है और हमारी आखों में एक gleam याने light of glassiness दिखती है याने कि एक आच की वो चीज़े दिखती है जो fake है जो सामने वाले के लिए real नहीं क्योंकि हम उने नहीं जानते तो जब हम अपने अंदर की feelings normally किसी को नहीं बता सकते तो अपने ideas अपने imaginations क्यों लोगों तक पहुचा है अपने पास अपने अंदर ही रखे अपने novelists in future will realize more and more अब यह उस जमाने की बात है जब हमारी writer कह रहे है कि future में जो हमारे novelists होंगे जो novels लिखने वाले writers होंगे वो इस चीज़ को realize करेंगे जादा से जादा कि in reflections की कितनी importance है हमारी life में reflections बोली तो emotions की जब हमारे अंदर emotions है thoughts हैं, सोचनी की शक्ती है उसकी कितनी importance है हमारी life में अब और of course there is not one reflection but almost infinite number और यह बात जाहिर सी बात है कि एक इंसान के अंदर एक reflection यानि कोई एक emotion नहीं होता infinite, unginet emotions कभी रो ना आते, कभी हसी आती, कभी love होता है infinite emotions एक इंसान के अंदर those are the depths they will explore और यही वो depths वो गहराई है जो novelist explore करेंगे इसके बारे में लिखेंगे जादा से जादा अपनी कितामों में those the phantoms they will pursue leaving the description of reality more and more out of their stories phantom मतलब भूत या भूत को किसी ने देखा अच सब किसी ने नहीं देखा यानि वो सारी चीजें जो reality में exist नहीं करती यहां पर लिखा भी मैंने कि हमको ऐसा लगता है कि रेल होती है बट आक्चली वो रेल नहीं होती है तो लोगों ने जो बाहर से अपनी image बना के रखी है जो हमें लगता है रेल है हाँ यह इंसान तो ऐसा ही बट आक्चली वो होता नहीं है वो अंदर से कुछ और ही इंसान होता है तो future में जो novelist हैं वो phantoms को pursue नहीं करेंगे यानि वो reality पर जादा से जादा focus करेंगे और अपनी stories में reality के बारे में लिखेंगे ना कि कोई fake चीजों के बारे में taking a knowledge of it is for it for granted and the Greeks did and Shakespeare perhaps तो knowledge क्या है जितना आप देखोगे जितना observe करोगे इतना आपको ग्यान मिलेगा तो जैसे Greek philosophers ने जैसे Shakespeare ने किया कि deep thinking करके लोगों के बारे में लिखा ना कि उनके उनके outer shell के बारे में लिखा ऐसा ही दूसरे novelist भी future में करेंगे but these generalizations are very worthless अब writer बोलती है कि पर यह जो generalizations है जो Greek philosophers ने जो Shakespeare ने लिखी है यह मेरे लिए worthless नहीं आने कि मेरे लिए इनकी कोई value नहीं है generalizations बोले तो जो भी उन्होंने general statements दे दी कुछ थोड़े से facts और examples पर कुछ थोड़ी बहुत सची बात और examples पर तो मेरे लिए worthless है अभी और deep thinking हो सकती है The military sound of the word is enough Military sound of the word हर word अपने आप में enough है परियापते वो word अपने आप में ही एक meaning show कर रहे है तो जो अगर आपने अपने story में कोई ऐसा शब्द लिखा है वो शब्द अपने आप में ही military sound है याने परियापत है उसको और deep thinking करने के उस पर कोई ज़रूरत नहीं है और ये जो words हम novels में पढ़ते हैं ये हमको क्या recall कराते क्या याद दिलाते बड़े-बड़े famous articles जो बड़े-बड़े लोगों ने लिखे वो बड़े-बड़े cabinet ministers जो हम लोगों को पर राच करते रूल करते जब आप जीते जी नर्ख में जी रहे हो तो ये जो cabinet ministers है ये पूरी class पूरा एक ऐसा वर्ग था जो जिन्होंने जैसा सोच लिया बस वैसा सोच लिया दूसरे क्या बता रहे हूं उस पर नहीं ये सोचते थे इन्होंने अपने एक standard set कर दिया था जिससे ये खुद को अलग याने depart नहीं कर पा रहे थे और जीते जी इन्होंने ऐसे rules बना लिये थे bring back somehow Sunday in London Sunday afternoon walks याने लंडन में वर्ल्ड बॉर के टाइम पर afternoon walks, Sunday luncheons याने lunch जो lunch पे लोग साथ में खाने पीने जा रहे है इसका culture कही न कहीं खतम हो गया था लेकिन अब इन्होंने जो rules and regulations बना दी कि आपको ऐसा सोचना पड़ेगा, आपको ऐसा करना पड़ेगा कहीं न कहीं freedom लोगों की इन cabinet ministers ने रोक दी restrict कर दी, तो इस वज़े से क्या हुआ लोग Sundays को यह संडे का जो trend था लंडन में वो वापस आ गया लोग Sunday में दिन में वाक पर जाने लगे और इन generalizations के बार में बात चीत करने लगे लुटे जने लगे वहाँ पर इन सब चीजों के बार में बात बैटना है एक घंटिक लिए बैटना है बातचीत करनी है इन सब टॉपिक्स पर बात करनी ही है तो यह तरीका का रूल था जो शायद किसी को अच्छा नहीं भी लग रहा था फिर भी लोग कर रहे थे There was a rule for everything तो इन cabinet ministers ने एक rule बना ले तो almost हर एक चीज के लिए इन लोगों ने rule बना ले था इन्होंने एक और horrible Be to का rule बनाया था table cloth के बारे में जो कपडा आम table पे लगाते हैं ना table cloth, एक उसका भी rule बना दिया था कि कि जो table cloth है वो tapestry का ही बना होना चाहिए यानि कि एक heavy cloth होता है जिस पर designs वगरे बनी रहती है कुछ इस तरीके की जो हम बड़े-बड़े royal palaces वगरे में देखते हैं तो बोला इस तरीके का table cloth ही चलेगा और उसके उपर yellow compartments और पीले-पीले ऐसे खाचे बने होने चाहिए जैस ने कुछ दूसरा लगा दिया table cloth तो मतलब आपका कोई table cloth real table cloth निये तो राइटर केती हाँ शॉकिंग कितनी शॉक होने वाली बात है कि यह भी कोई rule है और फिर भी कितना wonderful था यह discover करना की real चीजे क्या है संडे में लोग लंच पर जाने लगे संडे को लोग वाक्स पर जान imagination यहाँ पर freely use नहीं कर पा रहे थे नहीं हम कलपना कर पा रहे थे क्या हम पर rules थोप दिये गए थे यह सब phantoms थी याने यह सब चीजे लग real रही थी लेकिन actually यह सब कोई reality में exist नहीं करती है और हम damnation में थे याने हम जीते जी हैल याने नर्क में जी रहे थे इनके rules के under which visited which visited the disbeliever in them was only a sense of illegitimate freedom disbeliever कौन होता है वो इंसान जो इन सब चीजों में believe नहीं करता तो उस जमाने में जो व्यक्ति believe नहीं करता था कि अरे काई का tablecloth हम अपनी खुशी से अपना अपने मन का tablecloth भी लगा सकते हैं तो उनको क्या बोला गया उनको illegitimate freedom बोला गया याने कि not allowed by law law ने rules और cabinet ministers ने बोल दिया कि नहीं आपको freedom आपको यादधी नहीं है कि अपने मन का tablecloth लगाओ क्यों क्योंकि this is not allowed by the law legally allowed नहीं है तो अपने मन से इंसान उस जमाने में कुछ कर भी नहीं सकता था what now takes the place of those things I wonder those real standard things तो अब यहां पर राइटर कहता है कि बाई उस दमाने में जो सारी चीजें हुई थी अब जिसको जिसको standard things माना गया था कि बाई यहीं सही है अब पता नहीं उनकी जगा पे कौन सी नहीं नहीं चीज़े आ जाएंगी men perhaps should you be a woman अब यहां पर बोला जा रहा है कि men perhaps आप तो आदमियों तो रॉइटर जेंड से आदमियों से बोले कि आप तो आदमियों क्या आप औरत हो यानि आप हो तो आदमी लेकिन क्या आप औरत हो उस जमाने में जब यह स्टोरी लिखी गई थी तो उस जमाने में चाह इ तो यहां पर यह बोला जारे कि आप तो आदमी हो क्या आप और तो याने और तो जैसे क्यों बेहेव करें जो Cabinet Minister Rules and Regulations बे तुके कि आप फेर थो पर हैं वह आप फॉलो क्यों कर रहे हैं कि फॉलो करने का काम तो वुमन का है not the men तो जो भी यहां पर क्या हो जो भी masculine point of view which governs our lives which sets the standard तो यहां पर जो भी हम पर rules and regulations cabinet ministers लगा रहे थे वो एक masculine point of view था याने हमेशा किसका point of view follow किया जाता था masculine का याने कि man का जो हमारी life को govern करते थे चलाते थे और हमारी life में जितने standards थे यही rules follow standard set होते थे और इसी standard ने विटेकर's table of presidency भी बनाया था which has become I suppose since the war तो यह first world war के time की कहानी है और war के बाद से ही जो जितने भी men थे जो govern कर रहे थे country को उन्होंने विटेकर's table of presidency बनाया था याने कि table of hierarchy यह hierarchy होती थी जिसमें यह बता जाएगा कि कौन किसको repeat report करेगा याने उपर एक man है यह order देगा और इसके इंडर जितने भी लोग होंगे चाहे men या चाहे women कितनी भी लोग होंगे यह सब order blindly follow करेंगे और इनको report करेंगे तो इसी में बताया गया था कि जितने भी आदमी है वो औरतों को क्या देंगे rules and regulations बताएंगे उनको blindly इसा follow करनी पड़ेगी यह war की बात से हो गया था half a phantom to many men and women और यह यह भी एक बहुत बड़ा phantom है half a phantom मतलब जैसे हम किसी को बोलते ना इतो आधा पागल है तो पूरा पागल है लेकिन बात क्या है पागली मतलब है न तो half a phantom आने यह बात भी दिख real रही है लेकिन यह सब बहुत reality में exist नहीं करता है याने कि लोगों को यह दिखाया गया था freedom के नाम बे कि हम आपको rule करेंगे हम आपको govern करेंगे लेकिन औरतों को यह सब follow करनी की जरूरत नहीं थी चाहे वो men हो या चाहे उस जमाने के women हो गलत चीज़ें उनको follow नहीं करनी थी जैसे कि stupid table cloth वाला rule था okay with soon one may hope will be laughed into the dustbin where the phantoms go और फिर writer बोलती है कि और यह stupid चीज़ें हर इंसान यह उम्मीद कर रहा थो जमाने में कि लोग हसते थे इन सारे बेतों के rules and regulations पर और लोग सोचते थे कि जल्द ही soon जल्द ही यह सारी चीज़ें dustbin में जाएंगी इन phantoms के साथ ही साथ यहन्य कोई नहीं माने गए अनको अब writer हमें बोलती है इस दुनिया में हमें सब कुछ छोड़ के जाना पड़ेगा अपने कपड़े भी अपने बॉड़ी भी everything माहागनी क्या होता है माहागनी एक तरीके की wood होती है reddish color का wood होता है तो जो माहागनी बहुत expensive wood होता है और sideboards यहने घरों के side में जो यह board लगाते है माहागनी के बने हुए रहते तो writer बोलती है कि जो माहागनी के sideboards है यह भी आपको छोड़ना पड़ेगा landseer prints landseer मतलब एक बड़ा सा painter होता है जो prints है ने बड़ी-बड़ी paintings बनाता है इसको भी छोड़ना पड़ेगा god and devils भगवान और राक्षास god and devils सबको छोड़ना पड़ेगा hell सबको छोड़ना पड़ेगा leaving us all with an intoxicating sense of illegitimate freedom if freedom exists ellipses तो writer को भी और भी लिखना है बट वो उसको समझ ही नहीं आ रहा भाई मैं क्या बोलू क्योंकि अब उसको समझ नहीं आ रहा मैं क्या लिखो imagination तो बहुत आ रहा है तो उनको कहने का मतलब यह है कि सब कुछ हमें छोड़के जाना पड़ेगा intoxicating चीजे क्योंकि यह सब चीजे क्या है जहरीली चीजे पाल्तु के rules and regulations है जो हम पर थोपे गए है freedom के नाम पे और यह illegitimate बोला गया है हमको बोला गया कि यह laws है आपको follow करने पड़ेंगे तो freedom के नाम पे हमको यह इतने सारे laws थोप दिये गए और हमारी freedom हटा दी गई है और बहुत freedom का बोला जा रहा है if freedom exists तो उन्होंने कहा है कि future में अगर freedom सच में आजादी सच में exist करत है तो अच्छी बात है अदवाइस यह सब चीज़े तो हमें यहीं पर छोड़कर जानी है ठीक है इन सॉर्टन लाइब्स एक माक उन्द वाल सीम्स आक्चुली तो प्रोजेक्ट फ्रम देवाल अब यहां पर वो जो राइटर है वो जो नरेटर है बैसिकली वो जो अनॉन बुमन है वो सोच रही है कि इस कमरे में जितनी भी लाइट्स है उन लाइट्स यह जो जितनी लाइट्स है जो वाल पर पड़ रही है उसमें ऐसा लग रहा है कि जो मार्क है वो उससे प्रोजेक्ट हो रहा है याने ऐसा लग रहा है कि जो दीवार पे जो मार्क है वो प्र था वो पूरी तरीके से गोल नहीं था तो I cannot be sure but it seems to cast a perceptible shadow suggesting that if I ran my finger down that strip of the wall it would at certain point mountain descend a small tumulus a smooth tumulus like those barrows on the south downs which they say either tombs or cams perceptible का मतलब क्यों होता है that can be felt जो चीज आपको feel हो रही होती है तो यहां पे वो राइटर बोल रही है अब मैं anonymous lady को writer बोल रही हूँ है ना बार-बार क्योंकि मेरे मुझसे वो ही निकल रहा है तो वो जो writer है वो यह बोल रही है कि वो जो shadow है वो perceptible थी यहने feel हो रहा था कि दीवार पर कोछ उब रहा हुआ अब वो पहले जो mark उनको hole लग रहा था फिर वो mark उनको ऐसा लगने लगा कि इंक का कोई धबा है कोई spot है अब वो कह रही है कि मुझे तो यह किसी चीज की shadow उस किसी चीज की परच्छा ही लग रही है फिर वो कहती है कि मैंने मानलो अगर ऐसी उभरी हुई थी वो चीज दीवार से कि मानलो गर मैं अपनी finger दीवार से ऐसे नीचे करती तो पहले मेरी माउंट होती याने मेरी उंगली उस चीज पर चड़ती और फिर डिसेंड होती याने नीचे की तरफ जाती इतमींस ऐसे करके मेरी मेरी फिंगर जाती क्यों क्योंकि कोई चीज भार की तरफ उभरी हुई है और ट्यूमिलस याने चोटे-चोटे ऐसे माउंटेन टाइप के एंड बैरोस भी वह होता है कि जैसे जो अर्थ में से बड़ा सा माउंड निकला हुए रहता है धर्ती थोड़ी उपर तरफ उठी हुए रहती है यह से मिनी माउंटेन टाइप का तो यहां पर हो बोलती है कि जैसे साउथ डॉन एरिया में जैसे ऐसे बैरोस और ट्यूमिलस होते है जो इस तरीके से जाते है ऐसा लग रहा था दीवार पे भी कुछ इस तरीके से उबरा हुआ है दे से इधर टूम्स और कै बोडी का मगबरा जहां पर किसी डेट बोडी को दफनाया जाता है वह उसका मगबरा बनता है और कैम्स का यहां मतलब है रिफ्यूजी कैम्स अब क्योंकि यह जो स्टोरी है यह वार फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम लिखी गई थी तो यहां पर राइटर जो भी सोच र मार दिया गया था तो अब यहां पर वो सब इमाजिन करना स्टार्ट कर दिया उसने और वो कहरी ऐसा लग रहा है कि यह जो मार के कोई रिफ्यूजी टूम्ब या कोई कैम्स है क्योंकि यह वार का टाइम था of the two I should prefer them to be tombs desiring melancholy like most English people and finding it natural at the end of a walk to think the bones stretch beneath the turf melancholy का मतलब क्यों होता है एक ऐसी feeling sadness की डुख की जो काफी लंबे समे तक चल रही है turf का मतलब क्यों होता है ground covered with grass and soil below it एक ऐसा ground मैदान जिसके उपर घास है और नीचे पूरी soil है क्योंकि obviously जो घास है वो soil में ही उखती है तो यहां पर उनके कहने का मतलब है कि out of two याने tombs और camps के बीच में से मैं क्या prefer करती हूँ जो मुझे ऐसा लगता है कि यह जो mark है यह टूम याने किसी की कबर जैसा लग रहा है याने war में मरे हुए लोगों की जो कबर है टूम है मगबरा है उनके जैसे लग रहा है और क्योंकि यह बहुत sadness की बात है मेलन के लिए बात है और वो ऐसा सोचती की जित्ती भी बोन्स जित्ती भी हड्डियां इन कबरों में से निकाली जाएगी वो कहां से निकाली जाएगी टर्फ में से याने जमीन में से खोद खोद के निकाली जाएगी उन मरे हुए लोगों की जो वार में इनकी डेत हो आंटीक चीजों को पुरानी हिस्टोरिकल चीजों को के बारे में स्टडी करतें और उनको इखटा करतें, collect करतें तो वो कहती है कि इन टॉम्म्स में से निकाला गया होगा लोगों को उनकी बोन, उनकी हड़िया निकाली गयोंगी और क्योंकि बहुत सारे लोग मर गय थे पता ही नी था कि ये मगबरा या ये कबर किसकी है तो उनको कोई न कोई नाम दे दिया गया होगा वोट सौट अफ आ मैं इन अंटिकुरी आ वडर फिर वो सोच थी कि मैं है रान हो के वो सोच थी कि अंटिकुरी किस तरीकी का इंसान है भाई हड्डिया भी निकाल रा जमीन में से लोगों की अब यहां पर वो बोलती के अंटिकुरी पता नहीं किस तरीके के लोगों है के शायदुर कोहनगे और क्रींद करनल के अर्मी के रिटायड करनल को लीड कररें अंचे अंदर बहुत सार एजएट्री डेपरर होंगे। यहांपर एजएट के मतलब है एक्स्पीरियंस जनको कुछ अनुष आनुभाव तो कहते हैं कुछ retired kernels के अंडर कुछ workers काम कर रहे होंगे जो कि काफी experience दोंगे जो कि जमीन खोद-खोद कर उन bones को निकाल रहे होंगे और examine कर रहे होंगे उन clods of earth को याने check कर रहे होंगे lumps of earth को याने जो किसी को गाड़ा तो वो area उठ जाता है याने ढेला बन जाता है हैने वाले पादरी प्रीस्त के पास ले जाया गया होगा क्योंकि ultimately death के बाद जो dead body होती है उसको कहां ले जाते हैं उसको पादरी या priest के पास church में ले जाया जाता है और यह क्योंकि English men की बात और यह foreigners की बात और तो चर्च की यहां पर जिक्र हो रहा है और यह जो clergy जो चर मिल रही होगी जिनकी वाँ आज तो कितने सारे लोगों की death हो गई है और arrowheads के होता है याने तीर का जो यह head होता है उपर से इसको arrowhead कहते हैं तो हो सकता है वार में इस तरीके के weapons use होगे लोगों को मारने के लिए necessities necessities याने to make something necessary की वार में तो इस चीज का use होना necessary हो गया हो arrowheads यह भी कुछ मिले होंगे जमीन में से जब उन्होंने खोदा होगा तो इसको भी एक जगा से दूसरी जगा पर भेजा गया होगा examine करने के लिए check करने के लिए cross country अलग अलग कंट्रियों में भेजा होगा county towns था county towns याने ब्रिटेन के और US के वो areas जिनकी खुद की अपनी local government होती है वो county towns होते थे तो बोला अलग-अलग countries अलग-अलग country towns में arrowheads को भेजा गया होगा examination के लिए an agreeable necessity both to them and to their elderly wives अब यहां पर retired colonels की बात हो रही है कि वो agree भी कर रहे थे उनको यह सब चीज़े समझ में आ रही थी कि हां कि definitely यहां पर death तो ही है यहां पर यहां तो किसी के tomb हुए होगे यहां तो यह proper पूरा refugee camp ही रहा होगा जहां पर बहुत सारे लोगों को मार दिया होग और यहां तक कि उनकी retired colonels की जो बड़ी भूरी उनी की age की जो उनकी बीवियां थी वो भी इन सब चीजों में involved थी मतलब ढूणने में इन सब में वो क्या करती थी यह लोग retired colonels काम करते थे और यह लोग उनके लिए plum jam बनाती थी उनका study यान उनका study room clean करती थी यह सब करती थी तो यहां पर gender discrimination बताया जा रहा है कि कैसे men important काम करते थे important decision making में उनका involvement था लेकिन उनकी wives उनकी घर की जो ladies थी उनके साथ उनको इतनी importance चायद नहीं मलती थी वो घर के काम का जो cooking में ही लगी रहती थी और लेकिन फिर भी वो भी in refugee camps के बार में पूछती रहती थी अपन continuously suspension already although उनको allowed suspension याने उनको allowed नहीं था पूछने लेकिन फिर भी वो बार बार पूछती रहती थी while the colonel himself feels agreeable philosophic and accumulating evidence on both sides of the question और करनल क्या करता था बहुत accumulate करता था याने collect करता था accumulate याने collect करता था बहुत सारा evidence याने proof collect करता था बोथ sides of the question पर याने ये ढूड़ने में कि कहीं वो tomb तो नहीं था किसी कुछ लोगों के या कहीं वो पूरा refugee camp तो नहीं था तो वो काफी जादा proof अगर एखटा करते रहते थे ते करनल ये बात सही है कि finally उन्हेंने जब ये बिलीव हुआ कि नहीं भाई ये तो प्रॉपर पूरा refugee camp ही था जब World War One में जहां बहुत सारे refugees रहते थे और वहां पर उन सब लोग वो लोग ऐसे ही मर गए फिर उन लोगों को बहुत सारे फिर रिटायर्ट करनल ने बोला कि बहुत सारे लोगों ने अपोस किया याने कि बहुत सारे लोगों ने उनकी ओपीनियन को माना नहीं कि नहीं नहीं है को refugee camp अगरे नहीं था इंडाइट्स याने राइट्स लिखना लेकिन फिर भी करनल ने एक pamphlet एक notice type का कुछ लिखा जिसमें वह एक quarterly meeting में जाते हैं local society के लिए when a stroke lays him down stroke याने जब आप strokes बनाते हो जब आप letters बनाते हो लिखते हो stroke a movement one makes while writing तो finally जब वो एक meeting में गए करनल किसी local society में तो वहाँ पे भी वो कुछ लिख रहे थे कुछ pamphlet पे और finally एक एक ऐसा stroke आया यहने कुछ एक ऐसी बात आई जहां पर वह बहुत लो हो गयाने एकदम वह बिल्कुल ढल से गए एकदम साट से हो गए and his last conscious thoughts are not of wife or child उनको यह समझ में आगे कि उनके आखरी thoughts जो थे मरे हुए लोगों के जो आखरी thoughts जो थे वो उनकी बीवी या उनके बच्चों के बारे में नहीं थे but of the sorry कर्नल की बात ऊरी यहां पर की लिखते लिखते जो उनका आखरी thought था कर्नल का वो अपनी बीवी अपनी बच्चे अपनी family के बारे में नहीं था बलकी camp के बारे में था and that of arrowhead there उनको ये उनको बस ये लग रहा था कि नहीं वो प्रॉपर रिफ्यूजी कैम्प था और जो arrowheads मिले थे वहाँ पर उनी से ही शायद उनको मारा गया था और अब ये जो arrowheads हैं ये जो पुरानी local चीजे हैं ये सब किसी एक museum का भिस्सा बनके रह गई हैं लोग उससे मरे गए थे और अब ये किसी museum का हिस्सा बनके रह गए हैं और इन सारी चीजों को किसी Chinese murderer के पैरों के पास रख दिया होगा ये Chinese murderer भी museum में होगा और उसके पैरों के पास ये सब चीजे रख दी होगी या फिर Elizabeth जो Queen रही होगी उनके मुठी बर handful याने उनके मुठी बर नाखुनों के पास रख दी होगी इन चीजों को या Tudor, Tudor क्या है? Tudor एक English ruler रह थे उस जमाने में तो या तो Tudor के जो clay pipes आज के जमाने में लोग सिगरेट पीते हैं उस ताइम clay pipes ये उनके के इस फाइप हुए करते थे इस तरीके की जो चीजे महां museum में रख दी होगी उनके साथ ये सारी चीजे रख दी होगी Roman pottery, Roman में जो pots जिस तरीके होते थे ये सारी चीजों के पास रख दी होगी इन सब चीजों को या फिर Nelson ने जिस glass में wine glass में wine पी थी वो सब चीजों के पास इन सारी मिली हुई चीजों को रख दिया होगा museum में proving I really don't know what तो writer यहां बोलती है कि ये सब चीजे क्या proof कर रहे हैं मुझे नहीं पता मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा No, no, nothing is proved, nothing is known तो फिर से वो अपना कुछ और सोचने लगती है कि नहीं नहीं इस से कुछ प्रूव नहीं हो रहा क्योंकि हमें कुछ पता है ही नहीं and if I were to get up at this very moment and ascertain that mark on the wall is really what shall we say तो वो कहती है और इसी moment अगर मैं उठ जाओं और ये जानने की कोशिश करूं याने to find out याने ये जानने की कोशिश करूं कि दीवार पे जो mark है ये क्या है तो हमारा इस बात पर क्या कहना है The head of a gigantic old nail driven in 200 years ago which has now owing to be patient attrition of many generations of housemates gigantic मतलब very big, बहुत बड़ा तो अब वो imagine करती है कि ये जो nail ठोकी गई होगी, gigantic old nail वो बोल रही कि ये जो कोई nail यहाँ ठोकी गई होगी, ये 200 साल पुरानी कोई kilo होगी कोई nail होगी और 200 साल पहले जो nails के size होते थे, जो kilo के size होते थे, वो थोड़े बड़े size के होते थे और मानलो नेल ऐसी होती होगी पुराने ज़वाने में बड़ी सी तो यह जो सुई है, मतलब यह जो नेल, यह जो कील है यह जो उसका उपर का हिस्सा होता है, उसको हम बोलते हैं head तो वो सामने से जब देख रही तो head उसको ऐसे निकला हो दिख रहा है बहुत साल, 200 साल शायद निकल गए है और attrition हो गया है, याने कि कोई चीज बहुत वीक हो गया अभी दीवार भी बहुत वीक हो गया, यह बहुत कमजोर हो गया होगी होगी शायद 200 साल में, तो जो यह head जो अंदर की तरफ ठोका गया होगा पेंट का जो एक कोट लगा है, एक लियर लगिश है तो उसके बहार ही आ गई हो और इस तेकिंग इस फर्स व्यू अफ मॉडन लाइफ इन अपने आस पास वाइट पेंटेड वाल को देख रहा है और एक ऐसी वाल को देख रहा है, जो फायर लिट रूम है यहान जहां पर फायर प्लेस है उस कमरे में वाल पर वाँ है वियंटिर का समय फायर जल रही है, वहां पर वोट शड़ा है? गेन. फिर राइटर सूच ऺए यह सब चीज़े से इमेजीन करके मिले को क्या गेन हो रहा है? मिल्स क्या प्राप्त हो रहा है matter for further speculation speculation the activity of guessing possible answers without much information याने वो सोचती कि किया मैं कुछ ऐसी चीजे ऐसे प्रशनों के सवाल सोचने की कोशिश कर रही हूँ जिसके बारे मैं मुझे कोई as such कोई बहुत information नहीं है बस मैं guess कर रही हूँ कि ऐसा रहोगा ऐसा रहोगा 200 साल होगे ऐसा मुझे नहीं पता क्योंकि मुझे reality नहीं पता है कि यह चीज जो mark है wall पर यह क्या है क्योंकि जो writer है वो chair पर बैठी हुई है बहुत दूर से wall पर उस mark को देख रही है तो वो सरफ guess कर रही है उसको actually नहीं पता कि reality क्या है कि actually वो mark है किस चीज का I can think sitting still as well as standing up अब writer बोलती है कि मैं तो बैठे बैठे भी अच्छे से सोच सकती हूँ और चाहे खड़ी भी हो जाओं तो भी मैं अच्छे से सोच सकती हूँ and what is knowledge यह ज्यान क्या है what are our learned men save the descendants of witches and hermits who crouched in caves and in woods brewing herbs descendants मतलब जो लोग एक एक खांदान एक एक फैमिली से बिलॉंग करते हैं याने वन्शज याने for example किसी के पूरवज है तो उनके बच्चे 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 वो उनके descendants हैं याने उनके वन्शज हैं उनके वन्श के लोग है हर्मिट्स याने की एक ऐसा इंसान जो बहुत सीखे पड़े हुए export लोग है जिनको बहुत ग्यान है क्या वो होते हैं जो जो शायद चुडएलो की witches लिखा नहीं पर जो शायद चुडएलो के वन्शज है या शायद वो की जिनको जिनके पास जो शादूसंथ के वन्शज है क्या वह बहुत learned मैंने क्या उनके पास knowledge है जो शायद कभी गुफाओं में और woods याने जंगलों में crouch करके याने इस तरीके से जंगलों में बैठा करते थे तपस्याइं किया करते थे brewing herbs जो शायद जंगलों में रहते थे गुफाओं में इस तरीके से बैठते थे और जड़ी बूटियों का जो रस पीते थे श्री माइश श्री माइश याने इस चाचुंदरों जो जंगल में श्री माइश जैसे चाचुंदर आते होंगे उनके बीच में बिचारे रहते होंग इंटेरोगेटिंग याने उन्हीं से बिचारे बाते करते होंगे और राइटेंग डाउन दाउन दा लाइंवेज ऑफ दस्टार जो शायद खुले आसमान तले जो शायद उनके सर पे छट भी नहीं होगी जो शायद स्टार्स को काउंट करते होंगे रात में जब उनको नीन क्योंकि अब कहीं न कहीं सूपरस्टीश ड्विंडल और रिस्पेक्ट पर ब्यूटी एंड हेल्थ माइन इंक्रीज़ ड्विंडल याने किसी चीज का कम होना तो वह यह बोल रहे हैं कि जैसे जैसे हम अपने सूपरस्टीशन अंध विश्वासों को कम करते हैं अपनी ला करती है और हमारे दिमाग की हेल्थ भी बढ़ती है तो यह सारी चीजों को हम रिस्पेक्ट करना स्टार्ट करते हैं जब हम अंध विश्वास को इग्नोर करते हैं अपनी लाइफ में और तब ही एक इंसान एक बहुत प्लेजंट वर्ल्ड को इमाजन कर सकता है यह बहुत एक यह फिल्ड जैने खुले मैदानों में तो वह बहुत सुंदर दुनिया होगी जहां हम इन सारी चीजों को रिस्पेक्ट करेंगे ना की सूपस्टिशन को और एक ऐसी दुनिया होगी वह दुनिया जो सुंदर सी दुनिया होगी यहां पर पढ़ाने वाले प्रोफेसर्थ कुलिस नहीं होंगे हाउसकीपर नहीं होंगे और पुलिसमें नहीं होंगे वहां पर यह लोग नहीं होंगे अब यहां पर यह जो रफ्राइस यह सब मैंड सब बाइस आदमी है तो यहां पर यह बताया जा रहा का कम औरतों का होता था तो यहां पर वो बता जा रहा है कि एक सुन्दर दुनिया वो होगी जहां पर प्रोफेसर स्पेशलिस्ट याने आदमी नहीं होगे याने इन लोगों का राजनी होगा यह सब तो होंगे लेकिन क्या होगी जैसे उन्होंने एक्जाम्पल दिया है कि जैसे एक फिश क्या करती है एक फिश अपने फिन याने अपने जोसके जो साइड के जोसके विंग्स होते हैं फिन जो होते हैं विंग्स तो बर्ट के होते हैं जो फिश के साइड में होते हैं ऐसे तो यह क्या होता है यह पानी को चीरती हुई अपने fins की मदद से आगे बढ़ती है वैसे ही हमारे thoughts कैसे होने चाहिए हमें एक thought आया फिर cut फिर हमने किसी दूसरी चीज को देखा फिर हमें वो दाला thought आया फिर cut फिर तीसरी चीज पर हमने देखा किसी चीज पर हमें उसके बारे में थोट आये फिर कट फिर चौथी चीज एंड सो ओन तो हमारे थोट इस तरीके की होने चाहिए जैसे Clearly, एक चीज पर सोचा, एक चीज पर बस अठके नहीं रह गए, एक चीज फिर दूसरी चीज, तीसरी चीज and so on, अठके नहीं रह गए, जैसे फिश एक जगा अठकी नहीं रहती, पानी को चीरती हुई आगे निकलती, वैसे हमारे थोट्स भी एक जगा अठके नहीं होने चा और उनकी स्टेम्स याने की, मानो यह जैसे वाटर ले ली है, तो उसकी जो स्टेम्स याने की जो डंडी है, ग्रेस करती हैं, यह फिश याने खाती है, हैंगिं सस्पेंडे ओवर नेस्ट आप दा वाइट सी एक, पानी में जो सफेद अंडे होते हैं, दूसरी मचलियों के नेस्ट होते हैं, याने की जो उनके रहने के जो नेस्ट होता है, उसमें यह हैंग करी, कभी हैंग भी हो जाती हैं, लेकिन रुकती नहीं है, तो यहां पर रैटर कहती हैं, यह जो पानी की दुनिया है, जिसको हम अंदर से उपर की तरफ देख रहे हैं, अभी हम मानो, imagine को रहे हैं, गेजिंग अप उपर की तरफ देख रहे हैं, याने हम पानी के अंदर हैं और उपर की तरफ देख रहे हैं, पानी को और ब्यूटिफल दुनिया को ग्रे वाटर के थूद दुनिया को देखने की कोशिश कर रहे हैं, और अंदर थोड़ी थोड़ी उपर से विटेगर्स अलमनैक, साल में एक बार UK में एक ऐसी किताब, एक reference book होती है, विटेगर्स अलमनैक, जो साल में एक बार United Kingdom में publish होती है, और इसके अंदर बड़े-बड़े articles होते हैं, और अलग-अलग subjects के बारे में tables और list वगरे बहुत होती है, और table of presidency क्या होता है, ये एक ऐस table बनाया गया था, उस time पर जिसमें hierarchy थी, याने कौन किसको report करेगा, याने मैं किसके order follow करूँगी, अच्छा, इनके करूँगी, ये किनकी order follow करेंगे, इनके उपर कौन है, ऐसा, तो एक hierarchy का जो table था, तो यहां पर ये बोला जा रहा है कि वो ये वो सुन्दर दुनिया होग याने जहां पर आदमियों द्वारा लिखे हुए बड़े-बड़े articles नहीं होगी, जहां पर men dominated society नहीं होगी, जहां पर hierarchy नहीं होगी कि हमें किसको follow करना है, जहां पर simply सब equal होगे, कोई बड़ा, कोई छोटा नहीं होगा, सबको एक जैसे एक तराजू में तोला जाएगा स आपको, जहां equality होगी basically, gender discrimination नहीं होगा, तो यह सुन्दर दुनिया वो दुनिया होगी, फिर वो कहती है कि मुझे तो भाया खड़े होके, खुद से देखना चाहिए कि यह जो दीवार पर मार्क है, वो किस चीज़ का है, क्या वो कोई नेल, कोई कील है, क्या वो कोई सूख observation, अब यह जो line है, यह बहुत important line है, इसको ध्यान से समझना, nature, nature याने की कुदरत, nature हमें वो सारी चीज़े दिखाती है, जो real होती है, basically जो nature, जो कुदरत होती है, वो इंसानों को reality दिखाती है, ठीक है, अब दीवार पर जो writer देख रही है, वो क्या है, एक mark है, किस उसको नहीं पता, क्योंकि अभी वो बैठी हुई है, और दूर से बैठके guess कर रही है, कि यह है, कि यह है, कि यह है, फिर उसने सोचा कि मैं चलो, खड़े हो के past में देखती हूँ, तो मुझे दिख जाएगा, कि actually वो चीज़ क्या है, लेकिन वो सोचती है, कि अगर मैं करते हैं, अलग-अलग thoughts हमारे mind में आते हैं, जैसे इसके mind में आ रहा है, कि क्या वो mark दीवार पे nail है, rose leaf है, crack है, कोई shadow है, कोई ink का spot है, जब हमें पता नहीं रहता तो हम अलग-अलग चीज़े सोचते हैं, इससे हमारा दिमाग work करता है, हमारा brain खर्च होता है, हमारे imagination बंद हो गया, तो writer यह चाहती है, कि मैं अगर खड़ी हो जाओंगी, देखूंगी, तो मुझे पता चल जाएगा, कि वो किस चीज़ का mark है, तो फिर मेरे thoughts तो आएंगी ही नहीं, मैं सोच तो पाऊंगी ही नहीं, कि वो क्या है, मैं और guess लगा ही नहीं पाऊंगी, मैं अप thoughts interrupt हो रहे हैं, अलग-अलग thoughts आ रहे हैं उनके mind में, जो reality है, जो mark है wall पर, वो तो वैसा का वैसा ही है, writer के thoughts की वज़े से उस mark पर कोई फर्क नहीं पड़ा, उसको कुछ नहीं हुआ, वो जो था, वो वैसा है, वैसा ही रहेगा, लेकिन उस mark की वज़े से सोच, सोच के writer के mind में, okay, समझ में आ रहा है, तो यहाँ पर जो nature है, वो self preservation करती है, याने की, जो nature है, nature बोले तो जो reality है, life की, वो self preservation करती है, याने self protected है, उसने अपने आपको protect करके रखा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, आप क्या सोच रहे हो, मैं तो जो थी, जो हूँ, वैस चलेगा story में, तो justice का भी वो mark था, वो तो शुरू से ही वैसा था, और अभी भी वैसा ही रहेगा, वो change नहीं होगा, चाहे writer कुछ भी सोच ले, अभी जो train of thoughts है, याने अब जो writer के दिमाग में जो विचारों की rail गाड़ी चल रही है, वो ऐसा सोच थी कि ये तो भाई, अब मुझे डर लग रहा है, इतने thoughts मेरे mind में आगा, और कहीं न कहीं मेरी energy waste story इतना सोच सोच के, और मैं बार-बार मेरा collision हो रहा है, याने बार-ब सच्चाई पर से बार-बार मेरे thoughts तकरा रहे है, for who will ever be able to lift a finger against Whitaker's table of presidency, the Archbishop of Canterbury is followed by the Lord High Chancellor, तो अब वो बोल रही है, कि भाई, ये जो table of presidency था, जिसमें hierarchy बनाई गयती, इस चीज़ पर भाई, कौन उगली उठाए, कौन सवाल पूछे, जो आर्च बिशप थे, जो father थे बड फॉलो कर रहे थे, फिर Lord High Chancellor को कौन फॉलो कर रहा था, Archbishop of York, वो फॉलो कर रहे थे, तो कोई न कोई, किसी न किसी को कभी न कभी बस फॉलो करी रहे है, हर इंसान किसी ने किसी को बस फॉलो कर रहे है, और इस तरीके की philosophy थी विटेकर की, and the great thing is to know who follows हुम, और सबसे great चीज तो यह है, जब हमें यह पता चलता है कि कौन किस को follow कर रहे है, okay, विटेकर यह बात को जानता है, और वो हमें भी इस बात को बताना चाहता है, so nature counsel, अब यह जो nature है, जो reality है, यह हम इंसानों को counsel करती है, यह हमें कहीने कई advice देती है, क्योंकि हम कहीने कई problem में होते हैं, तो और अगर आपको comfort नहीं कराया जाएगा, आपको शान्त नहीं कराया जाएगा, तो इस घंटे, यानि इस moment में जो आपको peace, सुकून मिला है, आप उसको shatter कर दोगे, सोच सोच के आप बरबात कर दोगे, think of the mark on the wall, और फिर writer सोच में लगती है, कि चलो wall पे यह mark है, मैं उसक के mark को देखते है, I understand nature's game, how prompting to take action as a way of ending my thought that threatens to excite or pay, अब यहाँ पर nature's game का क्या मतलब है, यहाँ पर मतलब है, nature's shows us reality, यहाँ पर writer कहने कि मैं को nature का game मालूम है, यानि यह जो reality का game है, मुझे इसका game पता है, कि जैसे ही मैं उठ़ूँगी, पास जाके देखूँगी, मुझे जल जाएगा, कि किस चीज का mark है उस wall पर, तो बस वहीं पर end हो जाएगे मेरे thoughts, वहीं पर मेरी सोचने की शक्ती, मेरे जो विचार है, खतम हो जाएगे, मेरे अंदर जो excitement था, वो जानने के लिए कि mark किस चीज का है, या war के बारे में सोच के जो भी मैं pain feel कर रहे हूं, जो भी feel कर रहे हूं, वो सब खतम हो जाएगा, क्योंकि मुझे परतल जाएगा, कि ये दिवार पर mark किस चीज का है, ये nature का game है, हमारे विचार रोखने के लिए, फिर भी, hence I suppose comes a slight contempt for men of action men, we assume who don't think, contempt का मतलब, वो लोग जो हमारी respect को deserve नहीं करते, जिनकी हम आलोच ना करते, फि वो लोग जो action में हैं, जो कुछ police हैं, कोई officer है, मैं उनकी, उनको contempt करती हूं, याने कि मैं उनको respect नहीं करती हूं, क्योंकि वो जो भी करते हैं, वो who don't think, वो सोच समझ के नहीं करते, वो बस कर देते हैं, बिना सोचे समझें, Still, there is no harm in putting a full stop to one's disagreeable thoughts, by looking at a mark on the wall, disagreeable thoughts, याने वो thoughts, जो आपको पसंद नहीं आ रहे हैं, तो वो कहती हैं, इसमें कोई बुरा ही नहीं है, कि कुछ ऐसे thoughts, जिस पे आप agree नहीं कर रहे हो, याने जो thoughts आपको अच्छे नहीं लग रहे हैं, आप उस पे full stop लगा दो, याने आप उसके लिए आपको क्या करना है, बस दीवार पे जो मार्क है, बस past में जाके उसको देख लो, आप दीवार में past में जाके उस मार्क को देख लोगे, आपको पता चल जाएगा, रियालिटी पता चल जाएगे कि वो मार्क किस चीज़ का है, ठीक है, आपके thoughts पे full stop लग grasp मतलब किसी को hold करके रखना, किसी को पकड़ करके रखना, तो वो कहती ही, सच में अब तो मैंने जैसे अपनी नजर गड़ा के रख दी है, उस मार्क पे जो दीवार पर है, और जैसे डूपते हुए को एक तिनके का सहा रहा होता है ना, plank in the sea, plank याने लकडी का तिनका, वै कि कई मैं पूरी तरह डूब भी न जाऊं अपने thoughts में, I feel a satisfying sense of reality which at once turns the two archbishops and the lord high chancellor to the shadows of shades, वो कहती ही, जैसे मैंने अपने आपको thoughts में डूबने से रोका और अपना ध्यान भटकाया उस mark की तरफ, मुझे एक satisfying sense of reality मिला कि याने मुझे दीरे-दीर समझ में आ रहा है कि वो mark क किस चीज़ का है, लेकिन फिर से वो imagine क्या करने लगती है, वो ही archbishop की बात, वो ही lord high, chancellor की बात, वो ही shadow वाली बात, वो imagination करने लगती है, here is something definite, something real, वो कहती है, यहाँ पर जो है दीवार पर, वो कुछ definite है, कुछ real है, यहाँ पर मुझे reality मिलेगी, thus waking from a midnight dream of horror, one hastily turns on the light and lies, ques quescent, worshipping the chest of drawers, okay, तो वो यहाँ example देनी कि मान लो कि कभी आधी रात में एक इंसान बुरा सपना देखके, horror में, डर में एकदम उठता है, वो जल्दी से hastily आने, फटा फट, quickly अपने कमरे की lights चालू करता है, और चालू करके, एकदम शांत सा हो जाता है, quescent याने कि एकदम in inactive state पर हो जाता है, क्योंकि एकदम उसने डरावना सपना देखा है, तो, sorry, वो एकदम inactive होके, एकदम जैसे लेट जाता है, वो chest of drawers, वो अपना एक एक ड्रॉर, खोल-खोल कर देखता है, worshipping याने, उनको चेक करता है कि कही मेरी तजोरी मेरी सामान वामन जो है, सब वही प जो मैंने सपना देखा अभी डरावना सा, वो real नहीं है, मैं अपने सही जगा पर हूँ, मुझे सही लग रहा है, तो, ये एक proof है, कि इनसान इस चीज़ को belief कर रहा है, कि जैसे एक दुनिया हमारी है, आर्ज, यानि जैसे एक दुनिया हमारी है, इसी तरह से, एक और दुन इस चीज़ करती है, that is what one wants to be sure of, और इसी बात के लिए इनसान को surety चाहिए, कि हाँ भई बगवान है, कोई है, हमें देखने वाला, अब यहां से एक और नई imagination स्टार्ट हो जा रही है, हमारी writer की, अब वो would, लकडी के बारे में सोचने लगती है, कि जो would है, is a pleasant thing to think about, अब यह हमको tree से मिलता है, लकडी, tree grow करते हैं, जैसे जैसे वैसे लकडी हमें मिलती है, हमें नहीं पता कि यह कैसे grow करते हैं, क्यों, क्योंकि वो धीरे धीरे अपना grow होता जाता है, पेड़, वो धीरे धीरे grow होता जाता है, हमें disturb तो नहीं करता है, इसलिए हमें नहीं पता कि आज इतना बड़ा इतना बड़ा वह तो ग्रो होते जा रहे हमें डिस्टरब निकर रहा यह जर नियर सालो साल एक छोटा सा ग्राउंड पर आपको पेड़ दिखेंगे छंगल हो में आपको फेड दिखेंगे इन फोरेस्ट जंगलों में आपको पेड़ों से निफ बूर मिलता है And by the side of rivers और नदियों के पास में भी आपको बड़े-बड़े पेड़ मिलेंगे और यहां पर हमें क्या संज़ा रहे जा रहा है कि जो नेचर है उसको हम इंसानों कितना लुट किया हुआ है कितना बर्बाद किया हूए लेकिन नेचर हमारी इस BenGRynı से अपना काम करते जा रहा है याने कि tree grow होते जा रहा है हमारी humans की disturbance से उसकी growth उसकी development पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है और खुद इतना अच्छा है nature कि हमें तो सिर्फ wood ही wood दे रहा है wood के form में बहुत सारी चीज़े दे रहा है हमें परेशान नहीं कर रहा है और हमारी परेशानियों से खुद परेशान भी नहीं और अपना self development silently कर रहा है तो nature इस टाइप का है और यह जो बड़े बड़े पेड है इनकी चाया के नीचे जो काव जो गाय होती है वो अपनी टेल अपनी पूच को हिलाती है और गर्मी के दिनों में इस shed को पेड की चाया को enjoy करती है अभी कितनी प्यारी imagination है writer की वो कहती है कि नदियों के पास में जो बड़े बड़े पेड होते हैं वो ऐसे ऐसे पेड होते हैं कि वो पूरा reflection नदी पे याने पानी पे पूरा green reflection पेड पेड ग्रीन कलर के होते है तो green reflection पूरा पानी में पढ़ता है और जब moore hen याने एक aquatic पानी में रहने वाली उड़ने वाली इस तरीके की जो bird है जब यह इस green shed वाले पानी में जाती है अंदर जाती है और जब बाहर निकलती है तो हम लोग ऐसा imagine करते कि पानी इतना प्यारा green हो गया है कि जब यह बाहर निकलेगी अपने punk फैलाते में सोचना है जैसे एक fish stream में stream बोले तो river में कैसे balance होके चलती है like flags blown out जैसे एक flag एक जंडा लहर आता है प्यारी तरीके से उसी तरीके से एक fish जब पानी में चलती है तो कैसे कैसे fish चलती है बिल्कुल ऐसे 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 कितना balance होके इतनी streamline body उसकी चलती है अगे निया पे flags इस and the water beetles slowly raising domes of mud upon the bed of the river और जो पानी में रहने वाले beetles याने ऐसे जो कीड़े insects होते हैं यह क्या करते हैं यह रेत के मटी के धेले निकाल निकाल के पानी में डालते हैं और फिर वो कहती है कि मुझे अब tree के बारे में सोचना है first the close dry sensation of being wood अब इस line को ध्यान से समझो यहाँ पर writer अलग-अलग thoughts सोच रही है तो यहाँ पर वो बोल रही कि सबसे पहले तो मुझे wood लकडी के बारे में सोचना है कि लकडी अपने आप में एक sensation है याने लकडी अपने आप में ही पूर्ण complete चीज़े परयाब तो उसको और क इस तूफान जब आता है तो यह बड़े-बड़े पेड जो नीचे जिनकी जो बार्ख होती है वो लकडी की रहती है यह इन बड़े-बड़े तूफानों को इनकी grinding को stop करती है याने कि दीमा करती है delicious ooze of sap ooze याने जब कोई liquid किसी में से बाहर निकलता है और sap क्या होता है जो पेड की छाल में liquid मिलता है न वो जैसे इस तरीके की जो पेड की छाल होती है ऐसे इसमें अगर आप कभी देखो rubber के प्लांट में ऐसे कुछ liquid टाइप का इसके बीच में होता है तो पेड के अंदर समय कुछ liquid मिलता है जो की useful होता है और वो कह रही है कि मुझे इस बारे में भी सोचना है कि सर्दियों की समय राथ के समय आप एक empty एक खाली field पर खड़े हुए हो और उस ताइम राथ के समय पेड़ों की leaves और flowers की leaves of curled हो के सब मुड के बंद हुई होती है nothing tender exposed to the iron bullets of the moon और tender याने की कोई भी चीज soft kind gentle कोई भी चीज gentle नहीं दिखती क्यों क्योंकि उस time जो moon होता है राथ के समय उसकी जो light होती है वो iron bullets की तरह याने लोहे की bullets की तरह नीचे जमीन पर पड़ती है अब again iron bullets war के समय की बात है इसलिए वो उससे compare कर रही है a naked mast upon an earth that goes tumbling tumbling all night long तो ऐसा लगता है कि जो रात है पूरी naked है बिनना कपड़ों की और tumble करते है उबर खाबड होते हुए पूरी रात जैसे गुजर रही है तो यह सारी अलग अलग चीज़े वो imagine कर रही है war के context में वो कह रही है अभी तो winter का समय है ठीक है लेकिन जब जून आएगा उस time पर जब summer rainy type का season होगा तब जब birds गाना गाएंगी तो उनका sound बहुत तेज होगा और strange अजीब सा लगेंगा हमें थोड़ा जून में लेकिन कईने का इंको अच्छा feel कराएगा और क्योंकि अभी ठंड का समय है तो जितने भी insects है जितने भी कीड़े है उनके जो feet है उनके जो पैर है वो बहुत cold हो गए है बहुत ठंडे हो गए है और क्योंकि ये क्या होता है ये पेड की यहाँ पर दिया हुआ है वेट यह क्या है यह पेड की बार्क है ट्री का बार्क है तो वो कह रहे हैं कि जब यह इंसेक्स अपने ठंडे पैरों से विंटर के समय लेबोरिये से बहुत महनत लगा के एफर्ट करके इस तरीके से उपर उपर चड़ेंगे और बीच में जो एक क्रीस आ रही है और बड़े जंगलों में इस तरफ भी पेड है जैसे दोनों तरफ और वो इतने बड़े हो जाते हैं थिक फॉरेस्ट में कि वो ऐसे जुड जाते हैं और एक शेड जैसे बनते हैं अब इन पेडों के बीच में कुछ पेस हैं कुछ गैप है जिसके उपर से संवाइट आ रही और जो संलाइट है वो बिलकुल ऐसे पढ़ रही है जमीन पर बिलकुल ऐसे प्रॉपर सं की रेस दिख रही है तो वह ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई बिलकुल स्ट्रेट कट डायमंड आ गया है जैसे डायमंड की कटिंग किती शाप होती है वैसे यह सूरज की किरने आपको इन पेडों के बीच की स्पेसिस में से आते हुए देखेगी और बहुत शाप देखेगी कट रेड आईस याने की रेड सनलाइट आपको क्लियरली दिखेगी इसमें यह फाइबर्स स्नाप का मतलब क्या है यहाँ पर यह मतलब है कि जो फाइबर्स अफ़ ट्री हैं ब्रेक डियू टू कोल्ड अब धीरे धीरे थंड इतनी हार्श होती जाएगी कि जो चाल हैं जो फाइबर्स हैं बड़े बड़े पेड़ों की वो तूटती जाएगी क्योंकि बहुत ज़ादा ठंड हो गई है और नीचे से अर्थ का प्रेशर भी ज़ादा है फिर आखरी में एक आखरी स्टॉम एक तेज तूफान आता है जिसकी वज़े से जो एकदम टॉप पे एकदम हाइस ब्रांचिस जो हैं पेड़ की वो नीचे जमीन पर आकर वापिस गिरती हैं इतना सब कुछ होने के बाद भी लाइफ अभी खतम नहीं हुई है वुड की लकड़ी की लकड़ी की बात चल दी ने क्योंकि यहां पे इस दुनिया में बहुत सारे पेशेंट्स हैं बहुत सारे मरीज हैं जिनको दवाईयों की जरुद परती हैं और हो सकता है वुड के अंदर मिलने वाला लिक्विड उनकी दवाईयों में काम आ जाए एक ट्री की लाइफ खतम नहीं होती उसके बाद वो और भी लाइफ को जिन्दा कर सकती है बेड्रूम्स में फरनिचर के तौर पे शिप्स में शिप्स भी लकड़ी की बनती है पेव्मेंट पेव्मेंट माने रोड के साइड में जो एरिया होता है जहां पर लोग वाक वगरे करते हैं वो भी लकड़ी का बनता है आपके living rooms में आने आपका सोफा वगरे आपका फरनिचर बनता है लकड़ी से वेर men and women sit, जहां आदमी ओरते घर के लोग बैठते हैं, चाय पीते हैं, अपनी cigarette smoke करते हैं, अपना quality time spend करते हैं इसी लकडी की मदद से तो लकडी अपने आप में इस बहुत sensational है, परयापते, complete है, उसको nature की याने किसी को, basically nature को किसी की जरूरत नहीं है, वो अपना development खुद कर लेगी और यह जो सारे thoughts अभी अभी, writer के mind में आए, wood के बारे में, beetles के बारे में, insects के बारे में, trees के बारे में, यह जो thoughts थे, यह बहुत peaceful थे, सुकून देने वाले thoughts थे, happy, उनको खुशी देने वाले thoughts थे, यह tree, सब कुछ, यह tree के बारे में, यह बहुत खुशी देने वाले thoughts थे I should like to take each one separately but something is getting in the way Where was I? तो वो कहती ही कि जितने भी thoughts अभी मेरे mind में आए मुझे हर एक thought को separately सोचना है याने एक एक thought के बारे में deeply सोचना है ऐसे छोटा छोटा नहीं सोचना है separately deeply मुझे सोचना है लेकिन कुछ मेरे imagination के रास्ते में getting in my way कुछ मेरे imagination के रास्ते में आ रहा है वेर वोज आ है अब इसका ध्यान भटक रहा है राइटर का फर वो कहती ही मैं कहां थी मैं क्या imagine कर रही थी what has it all been about अभी मैं basically मैंने शुरुवात कहां से करी थी मैंने क्या देख रही थी a tree क्या मैंने tree से शुरुवात करी थी क्या मैंने river से शुरुवात करी थी क्या मैंने the downs वो street का नाम क्या वहां से शुरुवात करी थी या वे taker के almanac से शुरुवात करी थी the fields of asphodel asphodel एक flower का नाम है इसके बार में हमने part 1 में पढ़ा था क्या मैंने एस्पडल फ्लावर्स की फील्ड से शुरुवात करी थी imagine करना I can't remember अब मैंने इतना सब कुछ imagine कर लिए कि अब मुझे एक भी चीज याद नहीं आ रही है everything is moving सब कुछ मेरे दिमांग में जैसे चल रहा है गिर रहा है slip फिसल रहा है vanishing याने गायब हो रहा है मैंने इतना जादे imagine कर लिया है there is a vast upheaval of matter यह जो इतना मैंने सोच लिया है इतना matter मैंने जो imagine कर लिया है वो upheaval हो गया है याने अब बहुत ज़्यादा confusion हो गया है मेरे दमांग में अब मुझे समझी नहीं आ रहा है कि मैं क्या imagine करूँ या मैंने शुरुवात कहां से करी थी अपने सोचने की someone is standing over me and saying तो writer बोलती कोई इंसान ऐसा लग रहा है मेरे सर पे खड़ा हुआ है और कह रहा है I am going out to buy a newspaper yes तो हम यहाँ पर यह imagine करते हैं मानते हैं कि जो writer का husband है वो आया उनके पास और वो कहता है कि मैं बाहर जा रहा हूँ newspaper खरीदने तो एकदम से उसके imagination से तूटती है वो कहती है हाँ yes क्योंकि यहाँ पर question mark लगा है फिर writer के husband उनसे बोलते हैं वैसे तो newspaper खरीदना कोई बहुत कोई अच्छी बात नहीं है क्योंकि उसमें कभी भी कुछ अच्छी ख़बर नहीं आती है हमेशा war के बारे में ख़बर आती है और कितने लोग मर गए हमेशा वोई same same war के बारे में ख़बर आती है फिर वार के बारे में खबर आती ऐसा गुस्से में बोल बोलके वो कहते हैं I don't see why we should have a snail on our wall फिर वो कहते हैं मुझे यह समझ में नहीं आ रहा कि हमारे घर की दीवार पर यह snail क्यों है snail एक ऐसा insect होता है जिसको हम हिंडी में गोंगा कहते हैं तो जो दीवार पर मार्क था तो यहाँ पर राइटर कहती कि ओ जो दीवार पर मार्क था वो और कोई नहीं एक snail एक insect बैठा हुआ था जो मैंने पता नहीं क्या क्या imagine कर लिया अगर मैं उठके देख लेती तो मुझे पदा चल जाता कि वो snail है लेकिन मैं नोट के देखा नहीं मैं बैठी रही मैंने अपने दिमाग को खर्च किया अलग-अलग thoughts को अपने mind में आने दिया और उनको relate किया वो और से तो यह जो summary है इन दे स्टोरी तो जो story है जिसका नाम इसको किस ने लिखा है? अब इस chapter में क्या होता है? एक anonymous woman होती है याने कि एक ऐसी औरत के बारे में बात हो रही होती है जिसका कोई नाम वाम नहीं बताए गया है बस बताए कि एक lady है यह lady है अभी अभी घर shift करके एक नए घर एक नए विला में आई है और mid of January का महीना है याने January का बीच का महीना याने winter season चल रहा है और suddenly इस नए घर की एक white color की दिवार पे इस lady ने notice किया कि कोई mark है याने सफेद wall पे एक black color का कोई धपा है कोई mark है She recalls images from that moment तो यह बात की बात है यह story पहले लिग दी गई होगी तो वो imagine करती कि हाँ यह January का time था winter season था उस time वहाँ पे fire burning थी याने वहाँ पे foreign में क्यों होता है घर में fire place होती है ऐसे अंग्रीठी वगरे जलती है घर को ठंडा रखने के लिए तो वो imagine कर रही है कि हाँ उस time घर में fire जल रही थी और मेरी जो किताब किताबे वहाँ पे रख्यों थी उनकी pages पे light cast पढ़ रही थी याने fire की yellowish orangeish color की light मेरी book पढ़ रही थी वहाँ पर एक mantle piece था है याने कि एक ऐसा frame type बना हुआ था जहाँ पे bowls रखे होई तो उनमें flowers थे chrysanthemums नाम के flowers थे और उस time पर वो smoke कर रही थी cigarette smoke कर रही थी और ये वही moment था जब उसने उस दीवार पे white wall पे mark देखा था तो ये winter season का मौसम था वो जो mark था वो काफी छोटा सा था white wall पे और जो fire place याने जो mantle place थी इस तरीके की mantle place होती है वहाँ पे ऐसी ऐसी fire place होती है यहाँ पे कुछ flowers रखे हुए थे यहाँ करके ways रखे हुए थे और यहाँ पर उपर जाके कुछ foot उपर यहाँ पे वो mark था इस तरीक से black color का तो ऐसा कुछ उसने lady ने देखा अब जैसे ही उस lady ने दीवार पे उस mark को देखा उसके mind में बहुत सरे thoughts stimulate होने लगे याने बहुत सरे विचार आने लगे बहुत जल्दी जल्दी कि यह mark यहाँ पर क्यों होगा वो अलग-अलग चीज़े guess कर रही थी इस mark को देखके क्योंकि वो एक कुरसी पर बैठी हुई है यह सोचती कि यहाँ पर कोई कील ठोकी गई है शाद वो कील का निशान है लेकिन वो देखती कि यहाँ पर कोई picture तो ही नहीं कोई photo तो ही नहीं तो जाहिर सी बात है यहाँ पर यह कील का निशान तो नहीं हो सकता है picture का frame तो यहाँ पर कोई पुराने रहने वाले आदमी की mother की, dead mom की या dead wife की होगी, जिसके बहुत rosy lips होंगे, जिसके white color के curly hair होंगे, इस तरीके की यहाँ पर कुछ picture होगी, लेकिन यहाँ पर picture है निए तो जाहर सी बात है वो जो mark है दीवार पर, वो nail, यानि ठुकी हुई केल का तो कील का नहीं है, तो एक moment ऐसा आया कि वो बहुत tempt हो गई कि नहीं मैं तो उठके देखती हूँ पास से कि दीवार पर यह mark किस चीज़ का है, लेकिन उसके बाद उसके mind में बहुत philosophical, deep thinking काफी imagination आने लगी और वो सोचने लगी कि एक course of lifetime, इंसान एक पूरी जीवन में उसके पास कितने सारे possessions होते हैं, कितनी सारी चीज़े उस इंसान की खुद की होती हैं, जैसे घर, गाड़ी, महेंगे-महेंगे, जूलरी, बहुत सारी चीज़े, कितनी सारी चीज़े होती हैं, और ultimately हम कभी न कभी ऐसा होता है कि अपनी चीज़े खो देते हैं life में, फिर वो सारी उन चीज़ों को recall करती है, जो उसने कभी जिसकी वो मालकीन हुआ करती थी और अब वो सारी चीज़े गौन, यानि उसमें खो दी, जैसे उसके पास एक बहुत अच्छा bird का पिंजरा था, iron की hoops थी उसके पास, बहुत सारे emeralds, opals करके, precious stones थे, यह सब इसमें खो दिये अपनी life में, तो वो compare करती है कि life में हमारी चीज़े ही हमारी नहीं होती, खो जाती है, तो death एक ऐसी चीज़ है जिसको हम control नहीं कर सकते है, death कभी भी आ सकती है, किसी भी वक्त आ सकती है, वो सोचती है, मुझे भी आ सकती है, हम life को कभी control नहीं कर सकते फिर वो अपनी life को compare करती है parcels न पोस्ट ओफिस आज के जमाने में हम कुछ भी चीज भेज नहीं करने है WhatsApp इदर उदर से भेज देते हैं लेकिन उस जमाने में जब ये story लिखी गई थी ये World War 1 के time लिखी गई थी तो उस जमाने में post office होते थे जहाँ पर एक compartment से दूसरे compartment में post office में parcel भेज जाते थे एक tube के थूँ यहाँ पर एक बंदा होता था ये parcel है उसने इस पर stamp लगाया stamp लगाने के बाद उसने tube में भेज दिया दूसरे बंदे को compartment में यह parcel आगा फिर यह stamp लगाएगा तो brown color के parcel में एक चीज दूसरे एक compartment से दूसरे compartment में parcel पहुचता है तो यह lady अपनी life को compare करती है post office के parcel से वो कहती है हम लोग parcel की तरह है इस दुनिया में आए हैं मर जाएंगे फिर after life में चले जाएंगे मरने के बाद भी after life होती है जो किसी को नहीं पता पर होती है फिर वहाँ से जाएंगे फिर कहीं और पैदा होंगे हम parcel की तरह इदर उदर जाते जा रहे हैं और फिर वो बहुत melancholic sound होने लगती है उसकी आवाज काफी sad हो जाती है और वो thoughts अपने mind में लाती है death के कि हमें भी मरना है हम यहाँ पर आज है parcel की तरह कहीं और पहुच जाएंगे जाएंगे यह जो दीवार पर मार्क है यह कोई होल नहीं है कोई गड़ा नहीं है कील दुआरा किया हुआ बलकि यह एक इंकी substance है याने ऐसा लग रहा है कोई इंक स्याही का कोई धबा है ब्लैक कलर का छोटा सा वो ऐसा इमेजिन करती है अब बहुत सी चीज़े वो उस मार्क को देखके इमेजिन करती है और सड़नली उसके पीछे कोई खिडकी है उसके कोई पेड़ टाप हो रहा है याने पेड हवा से हिल रहा है और सड़नली उसकी इमेजिनेशन इंटरॉप्ट हो जाती है और फिर वो सोचते सोचते अपना ट्रैक चेंज कर देती है याने कि कुछ और अपने दिमाग में सोचने लगती है फिर वो क्या सोचने लगती है वो शेक्सपेर के बारे में सोचने लगती है क्योंकि अभी अभी उसने सोचा है कि यह जो मार्क है दीवार पर वो इंक का है इंक याने जिससे राइटर्स लि रहे हैं याने winter का समय है fireplace है कमरा काफी गरम है और उनके mind में बहुत सारे thoughts सा रहे हैं शेक्सपेर के mind में और ऐसा लग रहे है कि उनके mind में heaven direct spark से mind में सारे उनके thoughts आ रहे हैं वह सोच रहे हैं वह लिख रहे हैं अपने thoughts और लिखे उसको book बुक के नाम पे पब्लिश कर दे रहे हैं तो उनके thoughts उनके तो नहीं रहना दुनिया ने पढ़ लिये तो राइटर यां कहती है मुझे अपने thoughts publish नहीं करने लोगों के सामने मुझे अपने thoughts अपने तक रहने अपने अंदर ही मुझे खुश रहना है और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब दूसरे लोग मेरी तारीफ करते मुझे अपने में रहना है, खुश रहना है अब उसकी जो thoughts थे, उसकी जो विचार थे उनकी जैसे train, कोई रेल गारी चल रही थी वो सोचती है कि एक दिन future में ऐसा आएगा कि जब writers ये सोचेंगे कि हमको reality पर focus करना है हमको लोगों के emotions पर focus करना है phantoms पर focus नहीं करना, याने उन चीजों पर focus नहीं करना जो दिखती तो real है, बड़ actually वो real नहीं होती जैसे हर इंसान एक मुखोटा पैना, वो एक shell में है बाहर से वो लोगों को अच्छा दिखाता है, मैं बहुत ऐसा हूँ, ऐसा हूँ teacher से ऐसे बात करेगा, boss से ऐसे बात करेगा, family से ऐसे बात करेगा लेकिन अंदर से उसके thoughts, एक real personality वो अलगी है जो इसमें वो उसको ही पता रहता है तो वो कहती है, writers future में definitely उन चीज़ों पर focus करेंगे phantoms पर नहीं करेंगे reality पर focus करेंगे, shell और मुखोटों पर focus नहीं करेंगे और वो इंसान के जो reflections, जो emotions बार बार change हो रहे है ever changing faces है, जो बार बार इंसान का जो मुखोटा चेंज हो रहे है इस पर focus नहीं करेंगे, reality पर focus करेंगे now she views the mark as not entirely circular and possibly projecting outward from the wall perhaps it is a shadow these thoughts lead to wondering whether there are camps or tombs on an antiquary, only an antiquary would know अब धीरे धीरे वो imagine करी और वो ये imagine करने लगी कि ये कोई इंक या स्याही का धपा नहीं है अब ये जो दिवार पे mark है, ये पूरा circular, पूरा goal तो नहीं है तो ये न दिवार से project हो रहा है, यानि ये दिवार से उबरा हुआ है projecting outward of the wall, यानि कि उबरा हुआ है दिवार से, यानि कि कोई भी चीज दो उबरी हुई रहती, उसकी क्या होती है उसकी shadow, उसकी परचाई होती है तो वो सोच रही कि कुछ उबरा हुआ है दिवार से और शयद ये उसकी shadow है हो सकता है 200 साल पहले कोई कील यान ठोकी गई हो और कील अब बहार तरफ आ रही है क्योंकि बहुत साल हो गए, वाल भी अब वीक हो रही है, कमजोर हो रही है, दिवार तो ये कील बहार आ गई है और शयद उसकी परचाई है फिर वो ये सोचती है, इस कील को देखकर कि ये शयद कैंप्स है या टूम्स है कैंप्स, बोले तो रिफ्यूजी कैंप्स, जो वर्ल्ड वार वन के टाइम हो थे और टूम्स याने मरे हुए लोगों की कबरे, उनके मग बरे क्योंकि ये वर्ल्ड वार वन की टाइम की स्टोरी है, तो उसी से रिलेट कर रही है वो अपनी इमाजिनेशन को और अब ये इतने सारे लोग मर गए वहाँ पर, ये किसी की टूम्ब है, किसी का मग बराए कि पूरा refugee camp था जहां पर इतने सारे लोग मर गए, ये तो कोई anti-query ही बता सकता है, याने वो व्यक्ती बता सकता है जो antique चीजों के बारे में, historical facts के बारे में study करता है, उनके collect करता है चीजे, उससे related तो ये तो वही बता सकता है So once again there's a conflict over getting up of a closer inspection, फिर से वो उसको ये temptation होती कि मैं उठ जाती हूँ अपनी चेर से और past से देख लेती हूँ कि actually जो mark है दीवार पर वो किस चीज़ का है After all knowledge is attained by thinking, लेकिन फिर वो नहीं उठती है, क्यों? क्योंकि उसने बोला मुझे तो knowledge चाहिए मुझे तो ग्यान चाहिए और ग्यान कहा से आता है? Thinking से जितना आप सोचोगे, जितने thoughts आपके mind में आएंगे उत्ता knowledge में लेगा अगर मैं उठके पास से जाके देख लूँगी तो मुझे पता चल जाएगा कि वो चीज़ क्या है मुझे reality पता चल जाएगी और वहीं पर मेरे thoughts stop हो जाएगे लेकिन मुझे अपने thoughts stop नहीं करने मुझे तो सोचना है मुझे तो ग्यान चाहिए इसलिए वो नहीं उठती है वो कहती है मुझे तो अगर पता करना होगा कि वो चीज़ क्या है अब उसके mind में इतने सारे thoughts enter हो रहे थे exit हो रहे थे आ रहे जा रहे थे इतने को मिंगल हो गहे थे अन्य इतने जादा एक गठान टाइप की बन गए थी कि एक ऐसा point आया कि उसने डिसाइड किया कि अब तो बस मैं ये mystery ये रहस्य सॉल भी करूंगी और खड़ी हो जाओंगी और देखूंगी कि दीवार पर ये mark किस चीज़ का है शी देन डिसाइड दाट टो गेट अप वुड बी प्लेइंग विक्टम तु दा वेरी ट्राप ऑफ दे नेचर is trying to sit कहती है लेकिन अगर मैं खड़ी हो गई तो मैं नेचर के ट्राप में याने जाल में फज़ जाओंगी नेचर का मतलब यहां पर है reality नेचर का मतलब है यहां पर reality अगर मैं खड़ी हो गई तो मुझे वह natural चीज़ वो रियल चीज दिख जाएगी कि वो क्या है? जो नेचर है, वो हमको अपनी तरफ बुलाता है और सुकून देता है. आपके चलते हुए दिमाग को रोकता है, आपको सुकून देता है. और जैसे इस वक्त मेरा दिमाग चल रहा है मैं ग्ञान अरजित करती जा रही हूँ लेकिन अगर मैं खड़ी हो के पास से देख लूँगी तो मेरे thoughts वहीं रुख जाएंगे और मैं में को ग्ञान नहीं मिलेगा तो कहती है मुझे उठके nature के इस जाल में नहीं फसना है मुझे reality अभी नहीं देखनी, मुझे अभी और imagine करना है, और सोचना है ये जो act है मेरा thinking का, ये जो मैं process है ये जो मैं सोच रही हूँ इतनी सारी चीजे mark के बारे में, ये मुझे excitement दे रही है, मैं war के बारे में भी सोच रही हूँ, मरे हुए लोगों के बारे में सोच रही हूँ, वह और में, कई ने कई मुझे pain भी feel हो रहा है और फिर, so she focuses or thoughts on the sensational qualities of wood इसलिए अब वो क्या सोचने लगती है wood, लकडी की qualities के बारे में सोचने लगती है, ताकि वो बहुत सारे patients के काम आता है ship बनाने के काम आता है लकडी पेड कट भी जाएगा, तो भी उसकी लकडी काम आती है तो nature हमेशा हमारे काम आता है वो ये सब चीज़े ब इमाजन करती है अभी वो इतना pleasant, इतना अच्छा-च्छा सब इमाजन करी थी और suddenly अपने आपको distract करने की कोशिश करी थी ताकि वो खड़ी हो के पास थे ना देखे लेकिन जैसी वो अपने आपको distract करती है ये wood के बारे में imagine करती है उसकी imagination interrupt हो जाती है disturb हो जाती है क्योंकि उस कमरे में एक second person एक दूसरे इंसान की आवाज आती है हम मानते हैं कि जो आवाज है ये narrator के husband की है यानि जो वो lady उसके husband की आवाज है उस कमरे में क्योंकि उसने ऐसे बोला कि मैं बाहर जा रहा हूं newspaper लेने के लिए वो कहता है newspaper तो वो कहती हाँ ठीक है लेने चले जाओ फिर वो बोलता है newspaper भी क्यों लूँ फालतू में लेता हूँ newspaper में वो ही रोज रोज war के बारे में खबरे वो ही death के बारे में खबरे वो ही सब bad news war के बारे में आती है तो क्या मतलब newspaper खरीदने का भी वो बहुत गुसे में आ जाता है क्योंकि war की सब बाते चल रहे हैं और फिर वो कहता है all the same I don't see why we should have a snail on our wall और गुसे में बोलते बोलते वो कहता है वो ही सब same same war के बारे में newspaper में news आती है और मुझे ये समझ में निया रहा कि हमारे घर की दीवार पे snail क्यों है तो यहाँ पर हमारे राइटर के जो husband है वो कहते हैं दीवार पे snail ये insect क्यों है ये ऐसा insect है जिसको हिंदी में घूंगा कहते है बहुत स्लोली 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 चलता है सबसे स्लोइस्ट इंसेक्ट है ये अब जी के में भी आपने पढ़ोगा तो she realizes that the mark on the wall is a snail और फाइनली जो narrator है जो लेडी है वो realize करती कि ये कोई nail का hole नहीं है ये कोई ink का spot नहीं है ये कोई shadow नहीं है बल्कि ये तो मेरी दीवार पर एक snail है और कुछ भी नहीं है question number one an account of reflections is more important than a description of reality according to the author why? अब ये reflections किया है reflections का मतलब यह emotions से बोला गया है हमारी emotions तो हमारे जो emotions है वो कहीं नहीं ज़्यादा important है reality है ये सच्चाई को कित्ता ही describe कर लो बता दो ये कर दो वो कर दो लेकिन हमारे emotion somewhere ज़्यादा important है according to author author के मताबिक Virginia Woolf की according ये बात है हमसे question पूछे जार रहा है why? ऐसा क्यों? so the answer is for the author the deep hidden truths of human realities can only be reflected through character composition by writers याने एक इन्सान के जो असली जुसकी reality है जो उसकी सच्चाई है जुसके hidden truths है जुसके अंदर छुपे हुए इसके राज उसकी जुसक्चाई है वो सिर्फ तभी बाहर आ सकती है वो सिर्फ बाहर तभी reflect हो सकती है जब कोई writer उनका character composition करे याने कोई लेखक उनके बारे में उनको समझे और उनके बारे में लिखे तब वो उनकी बारे में उनकी reality भाहर आ सकती है according to her her याने हमारी writer Virginia Woolf the future authors will look into the depths and explore the realities उनके मुताबिक जो हमारे उस जमाने में उनने लिखा था कि आने वाले समय में जो भी हमारे writers होंगे वो क्या करेंगे वो बहुत deep में thinking करेंगे they will look into the depths जो लोगों की असलियत हैं जो लोगों की reality है उस पे explore करेंगे और वो ही age old वो ही पुराने जमाने की जो बाते हैं depiction of reality इस चीज को बहुत पीछे छोड़ देंगे वो reality को समझने की कोशिश नी करेंगे जबकि उसके अंदर जो hidden truths है जो hidden meaning है जो इंसान का actual character है उसको reflect करने की कोशिश करेंगे reality को समझने की कोशिश करेंगे deep thinking द्वारा ना कि ये करेंगे वो writers की reality को depict करें या उसको दर्शाने की कोशिश करें जो देख रहे जो सुन रहे उसको नहीं जो अंदर hidden truths है जो meanings है उसको explore करेंगे next question looking back to the objects and habits of a bygone era can give one a feeling of phantom-like unreality what examples does the author give to bring out this idea bygone era का मतलब क्यों होता है bygone era याने वो समय जो bygone हो गया जो बीथ गया phantom का मीनिंग क्यों होता है phantom का मीनिंग होता है something which is not real but seems like real याने की something which seems to real याने हमें लगती है रियल है लेकिन actually वो रियल नहीं होती है उन सारी चीजों को हम phantom कहते है basically unreality जो सच्चाई नहीं होती हुसे हम कहते है phantom तो यहाँ पर question यह पूछा जा रहे कि जब हम पीछे मुड़के वो सारी objects चीजों को habits आदतों को देखते है पुराने जमाने की bygone era की सारी चीजों को देखते है तो हमें एक phantom type की एक unreality की feeling आती है कि हमें तो उस जमाने में ऐसा लगता था भाई है लेकिन जब आज हम उसको देख रहे हैं सोचने तो हमें लगता नहीं नहीं वह तो फाल्तू की चीज़े थी हमें ऐसा लगता था रियल है ऐसा कुछ होता थोड़ी था तो यह बात को explain करने के लिए हमारी रैटर ने क्या एक्जाम्पल्स दिये हैं और इस आइडिया को कैसे explain किया हमें clearly तो यह आंसर इस जो हमारी ओथर है वो सोचती है कि जो objects और जो habits है बाइगान एरा कि यह बीते हुए समय की दे प्रूव नथीं उससे कुछ साबित नहीं हो रहा क्यों because she thinks that we are not going to draw a conclusion after seeing and analyzing the nails of the past queens तो वो सोचती है क्यों क्योंकि अगर हम पुराने जमाने के उन museums में जाए और देखें कि भाई कि कोई पुरानी कोई queen के नाखुन पड़े हुए उन्होंने store करके किसी museum में रखे हुए या कोई किसी Chinese murderer का foot रखा हुआ यहने पैर की कोई चीज़े रखी हुई है museum में अगर देखें या किसी famous person ने past में पुराने जमाने में history में किसी कोई wine glass लिया था और उससे wine पी थी और वो glass उन्होंने museum में रखा है तो basically वह इन सारी चीज़ों को example देते हैं अगर हम म्यूजियम में पुराने जमाने में म्यूजियम में जाकि इन अलग अलग चीज़ों को देखें तो इससे कुछ प्रूव नहीं हो रहा है इससे हम कोई conclusion नहीं निकाल पाएंगे इसको हम अगर analyze भी करेंगे इसको हम अगर समझने की भी कोशिश करेंगे पुरानी उस queen के नाखुनों को देखें या कोई Chinese murderer का foot देखें या देखी किसी famous person ने उसमें किसी ने wine glass पी आ है कि सारी चीजे देखेंगे तो इससे हमें कोई conclusion नहीं मिलने वाला है कुछ उससे कोई हम इससे basically कोई meaningful चीज नहीं निकलने वाले है whatever conclusion one is going to make shall be based on perceptions which are the results of this mental conditioning in the modern times so basically हम अगर किसी भी conclusion पर आना चाहते हैं तो वो सरफ वो सरफ कब possible है आज के modern times में possible है जब हम थोड़ी अपनी mental conditioning करते हैं यानि जब अपने दिमाग को खर्च करते हैं सोचते हैं और उससे उसका result यहीं निकलेगा कि हम अपने कुछ perceptions लगाएंगे अपने कुछ ideas लगाएंगे deep thinking करेंगे तब जाके हम किसी चीज के conclusion पर आएंगे जैसे की chapter में lady आई थी यानि सोच सोच के सोच सोच के deep thinking करके वो उस conclusion पर आई कि यह एक snail है उसने कितना अपना धिमाग खर्च किया इसलिए जो हमारी ओथर है वो कहती कि जब आप पीछे मुड़के सोचते हैं इमाजन करते हैं पुरानी चीज़ों को habits को बीते हुए समय की चीज़ों को देखते हैं तो उससे आपको किस चीज की feeling आती है phantom-like feeling आती है याने हम तो यह सोचते थे यार यह रियल है बट अक्चुली सब रियली नहीं है इसब अन्रियालिटी है इन सब चीज़ों से कुछ प्रूब नहीं हुआ कुछ मीनिंग निकला next how does the imagery of the fish point number one and the tree point number two used almost poetically by the author emphasize the idea of stillness of living breathing thought ников अब जो हमारी author है weapon विजीनिया वुलोफ उसने दो चीजें imagine करी हैма चापटर में एक फिश के बार में सबससें कोशिग और फिष का थैंपोल दीया है और दूसरी चीज सब्सक्राइबर से ट्री के बार में HIM proud और हमें उसका example दिया तो इन चीजों को उसने काफी poetically use किया है और हमें समझाने की कोशिश करिये stillness of living कि जहां शांती है जिसे पानी बहुत शांत रहता है सी बहुत काम रहता है लेकिन फिर भी अंदर इतने सारे जीव जनतु है living है breathing thought यह सारी चीजे उसने हमें यह फिश और ट्री से कैसे explain करिये हमें वो explain करना है so the answer is the narrator thinks about the life of a tree and a fish to emphasize upon the idea of stillness living breathing thought तो narrator हमें fish or tree का example देते हुए हमें समझाते है कि stillness यहने शांती में भी जीवन है लोग अंदर सांस ले रहे है पानी में वो भी जीवित है गर पेड़ चुप-चाप खड़ा हुआ है शांती से खड़ा हुआ है लेकिन फिर भी वो ब्रीत कर रहा है और हमारे लिए हमारे environment के लिए बहुत सारी चीज़े कर रहा है बिना हमें डिस्टर्ब करें she says what is a pleasant thing to think about it comes from a tree and tree grow and trees grow and we don't know how they grow to describe the still nature work silently without paying attention to the world around तो कहती है कि वुड लकडी एक बहुत बढ़िया चीज है अब इस सोचने के बारे में यहने सोचने के लिए अगर मुझे कुछ सोचना ही तो मैं लकडी के बारे में सोचू लकडी हमें कहां से मिलती है trees से मिलती है tree धीरे धीरे grow होता है बिना किसी को disturb करें हमें पता भी नहीं चलता कैसे grow हो जाता है हमने आज पेड़ लगा है 10-15 दिन बार देखते हैं देखते हैं चोटा सबसमें से सापलिंग निकल आता है धीरे धीरे प्लांट बनता है और प्लांट से tree में convert हो जाता है द हो रहे हैं हम लोग को वुड कितनी सारी चीज़े दिता है वोट से furniture बनता है वोट से pencil बनती है जिससे दुनिया भर के बच्चे लिखते हैं पढ़ाई करते हैं वोट से क्या नहीं बनता बहुत सी in fact वोट जब खराब हो जाता है तो उसके अंदर का liquid rubber जो स्टिकी करती है फिश के बारे में फिश को इमाजन करती है और फिश का example देते हुए समझाती है कहती है कि I like to think of the fish balanced against the stream like flags blown out to describe the still life that is present in the parallel world around us that is often left unseen तो वह कहती है मुझे फिश बहुत balance लगती है फिश की body जो होती ना काफी balance होती है फिश पानी में ऐसे ऐसे करके बिल्कुल चलती है पानी को चीरती हुए आगे बढ़ती है उसकी body में कित्ती balancing है कि वो पानी के तेज बहाँ वो भी चीर के आगे बढ़ती है रुकती नहीं है stream याने की river में या पानी में वो एक flag जैसे से flag ऐसे ऐसे कैसे उड़ता है वैसे वो ऐसे ऐसे करके पानी को चीरती हुई आगे निकलती है और ये कहां रहती है ये parallel world में रहती है याने पानी में रहती है याने वो दुनिया एक धर्ती से उपर दुनिया जो हमारी चलती है और हमारी दुनिया के साथ साथ एक और दुनिया चलती है पानी में जो हमेशा लेफ्ट अंसीन हो जाते हैं जिस पर हम ध्यानी ने देते हैं पानी की ब्यूटी देखते नहीं कि जिसके अंदर लाग हो करोड़ जीव जन्तु जीते हैं जो हमें कभी भी दिस्टर्ब नहीं करते हैं तो यह एक्जांपल उन्होंने हमें एक्स्प्लें किये हैं कि साइलेंस में भी बहुत सारे काम हो रहे होते हैं बिनना किसी को डिस्टर्ब करें हुए और वो सिर्फ फिश एंट्री से वोट से पॉसिबल है बेसिकली नेचर से ही पॉसिबल है next how does the author pin her reflections on a variety of subjects on the mark on the wall what does this tell us about the way the human mind functions तो वो जो हमारी author है याने जो chapter में जो lady है वो अलग-अलग subjects, अलग-अलग चीज़े imagine कर रही है mark on the wall देखकर जीवार पे वो धपा देखे, अलग-अलग चीज़े imagine कर रही है कब इमाजीन कर रही है नेल है, कभी hole है, कभी किसी का spot है, अलग-अलग चीज़े imagine कर रही है तो यह सारी चीज़ें जो वो कर रही है, इससे हमें क्या समझ में आता है कि human mind कैसे function करता है यानि इंसान का दिमाग कैसे चलता है यह सारी चीजे देखके हमें क्या समझ में आ रहे हैं कि इंसानी दिमाग कैसे चलता है आंसर है जो ऑथर है ना swims into vast oceans of the thoughts in the attempt of solving the mystery behind the mark of the wall यानि जो दिवार पे जो mark है वो किस चीज का है यह रहस्य सॉल्व करने के लिए ऑथर ने जैसे विचारों के सागर में swimming कर रही है गोते लगा रही है इतना जादा deep thinking कर रही है सिर्फ यह समझने के लिए कि वो दिवार पर mark किस चीज का है चाहे तो एक मिनिट पर अपनी कुरसी से उठके जाके देख ले दिवार पर mark किस चीज का है इससे ये पदा चलता है कि एक human mind में कितनी curiosity होती है याने जानने की इच्छा होती है किसी भी चीज को and the heights of the human mental process और इंसान का जो mental process है उसकी कितनी height है याने किस level तग इंसान के thoughts जा सकते हैं अगर वो अपने दिमाग को खर्च करने पे आ जाए तो एक छोटी सी mystery एक छोटा सा रहस्यों solve करने की पीछे याने एक छोटा सा mark on the wall जानने की पीछे human mind किते जादा thinking process में जाता है process of thinking अलग अलग चीज़े सोच रहा है और उससे it can go into various aspects याने एक सोच दिमाग में कुछ एक दिवार पर मार्क जानने के लिए उसने history याने इतिहास तक में चली गई वह अपने माइंड में सोचने यहां तक की Shakespeare कैसा लिखता है writer कैसे होते हैं इन सब तक पर चली गई traditional norms पर चली गई कि लोगों के रीती रिवास कैसे हैं and these thoughts provoke her to future look into the to her provoke her to further look into the future और यह सारे thoughts सोचते सोचते history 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 से वह future पहुच गई future के बारे में सोचने लगी याने उसके thoughts बार बार इधर सुदर jump कर रहे हैं सिर्फ एक mystery को solve करने के लिए then she discusses nature और उसके बाद धीरे धीरे वह किसके बारे में हमसे इसके बारे में सोचती है नेचर कुदरत के बारे में सोचने लगती है और कैसे नेचर हमारे thinking process में इंटर्वीन करते हैं याने कभी-कभी हम इती गहरी सोच में जाते हैं लेकिन कोई natural चीज ऐसी हो जाती है जिसे हम मतलब interfere हो जाता है हमारी thinking process तूटती है रुख जाती है जैसे वह सोच नहीं थी सोच सोच उसका husband आ गया एक दम बोलते बोलते उसने बोलिया रहे दीवार पर हमारा snail क्यों बैठा है याने चोटा साव इंसेक्ट क्यों बैठा है और उसको पदे दिवार पर कोई मार्क नहीं है वैलकि स्नेल नाम का कीड़ा एक इंसेक्ट बैठा हुए तो यह वह सोचती कि nature भी हमारी thinking process में इंटर्वीन करते हैंने इंटर्फेर करती कभी-कभी सब्सक्राइब वहां तक सोच सकता और अपने दिमाग को खर्च कर सकता है next question not seeing the obvious could lead a perspective mind to reflect upon the more philosophical issues discuss this with reference to the snail on the wall okay अगर हम obvious चीजों को नहीं देखे उनको नजर अंदास करे याने जो चीज़े actually real है उनको नहीं देखे उनको नहीं देखे तो इससे क्या होगा पॉस्पेक्टिव लीड़ पॉस्पेक्टिव माइंड तो रिफ्लेक्ट अपन फिलोजोफिकल इशूस याने अगर हमको actually real चीज समझ में नहीं आएगी तो हमारा दिमाग बहुत फिलोजोफिकल इशूस में चला जाएगा याने डीप थिंकिंग में गहरी है कि क्या है so the answer is yes it is true यह बत सही है कि अगर आपका भी और रियालिटी को देखने की कोशिच नहीं करोगे तो इससे जो हमारा परस्पेक्टिव माइंड हमारा दिमाग है वो क्या करेगा बहुत फिलोजोफिकल थिंकिंग और इशूस में चला जाएगा और जो हमारी स्टो कि होती अपनी चैर से जाके इंस्पेक्ट करती जाके मार्क को देखती कि मार्क किस चीज का है क्लोजली देखती जाके उस मार्क को एक मिनिट के लिए और उसको पता चल जाता कि दीवार पे वो कोई मार्क नहीं बलकि कोई स्नेल बैठा हुए बच्ची चूजस और कि कोशिश करूंगी समझने की कि यह मार्क किस चीज का है तो शी चूज़स ऑस्पेंड टाइम को थिंक आप वेरियस पॉसिबिलिटीज दैक्राव कॉस्ट इसमार्क तो इस निये उसने चैर पर बैठे बैठे वो पूरा टाइम व्यतीत किया यह सोचने में या यह सोचने करते करते वो सम्वेर बहुत सीरेस थॉट्स में डीप थिंकेंग डीप इमाजिनेशन में चली गए क्या क्या पास्ट फ्यूचर के बारे में सोचने लगी अब दीवार पर वो जो मारक है वो और कुछ नहीं बलकि सिर्व एक स्नेल नाम का इंसेक्ट बैठा हुए यह उसक इस श्वरब यह तो इतने सारे सोच की गहराइओं में जो एंजाट्स आ रहे हैं इतने जादा विचार जो हो हैं बोक्यों आ लेभ़ उन पशल है जोकी दिवार पर राए मंगा और नरेटर से व्जह कि अपनी घप की यह याने दिवार पे जो स्नेल बैठे और यहां चेयर पे बैठके जो नरेटर चीज़े सोच रही है इन दोनों के बीच में जो गाप है वस इसी वज़े से इतने थौट्स आ रहे हैं अगर यह गाप खतम वोट के जाके देख ले कि दिवार पर क्या चीज़ है तो एक सेकंड मे स्ट्री आने रहसे सौल हो जा लेकिन उसने बोला नहीं यह गाप मेंटेंड रहे मैं अपने दिमाग को खर्च करूंगे सोच और फिर पॉइंट पर आऊंगी ताकि मुझे नौलेज मिले मेरा दिमाग खर्च हो मेरी मेंटल प्रोसेसिंग हो ओक है हुआ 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 हैं आपको लगता है सही है या बillek sau ही जितना ही करेक्ट और क aixòाकिंस ऑप्शों कन्फ्शिंग लगते हैं आपको यह आपको लगता है कि एुअ पटिकोलर आप्श constitu longest करेक्ट है उससे आपको करना है अकमर ऑके आप्शन नमेर यह Joseph Conrad, option B, G.B. Shaw, option C, Virginia Woolf, option number D, D.H. Lawrence. अगर आपने मेरे एक्स्पेनेश्टरी विडियो देखे हैं, और अगर आपने एक बर भी खुली, तो विदिन आप इस क्वेश्टिन का अंसर कर सकते हैं, which everybody knows that its chapter की जो author है, वो है option number C, Virginia Woolf. So option number C is the right option to this question. Next, when did the lady see the mark on the wall? जो इस chapter में एक anonymous lady है, जिसके बारे में बोला गया है कि एक lady है, उसने डिवार पर वो mark, वो धपा कब देखा? So options है, in the mid of the March, March महीने के बीच में, याने मध्य में, याने around 15 March के असपास, in the mid of January, January के बीच में, in the mid of May, या in the mid of December, कौन से महीने के बीच में? So clearly chapter जब हम read करना, start करते हैं, तो starting में ही उन्होंने, first paragraph में ही given है, कि in the mid of January की बात है, क्योंकि वो winter season था, और उस ताइम पर, उनके घरों में fireplace जाल रही थी, और बहुत ठंड का मौसम था, तब की ये बात है, clearly बताए गया है, so option number B, in the mid of January, is the right option to this question. Next, the mark on the wall was about dash above the mantelpiece, सबसे पहले mantelpiece का मतलब समझते, mantelpiece क्या होता है, तो mantelpiece जैसे कि आप foreign के घरों में, अगर आप कभी गए हो या आपने कभी pictures में देखा है, तो mantelpiece एक तरीकी का ऐसे, एक wooden slab होता है, जिसके नीचे या पर fireplace होती है, वहाँ पर घर बहुत काफी ठंडे होते हैं, तो घर को गरम रखने के लिए, इसे अंगीटी टाइप के एक fireplace जलती रहती है, घर को गरम करने के लिए, और यहाँ पर कुछ flower waste वगरे रखे रहते हैं, डेकोरेट करने के लिए, और इसके ऊपर किसी की picture लगी रहती है, या किसी की death अगर हो गई तो उसकी photograph उपर लगी रहती है, तो mantle piece उसे कहते हैं, ओके, तो जो mark on the wall था, जो white color की दिवार थी उसके उपर, जो mark को उस लेडी ने देखा था, वो mantle piece से कितना उपर था, याने इस mantle piece से कितना उपर था, ओप्शन सेकते, A, 6 और 7 इंचिस, क्या 6 से 7 इंच उपर था, B, 7 या 8 इंचिस, C, 2 या 3 इंचिस, 2 से 3 इंच उपर था, या D, 5 और 6 इंचिस, तो clearly जब हम chapter पढ़ते हैं, तो हमको पता है कि ओप्शन A, 6 और 7 इंचिस उपर था, वो just इतना ही उपर था, यहाँ पे around कुछ इस तरीके से से mark on the wall था, ओके, so option A is the right option to this question, next, the people who moved out of the house, did so, because, dash, अब यह कौन से people की बात हो रहे है, यह जो lady है, यह किसी दूसरे घर से एक नए घर में shift हो कर आये, एक villa में shift हो यह, नया घर लिया है, उसने basically, तो इस नए घर में जो पहले लोग रहा करते थे, यह उनकी यह घर क्यों shift किया, याने यह घर खाली क्यों किया कि lady आई, क्या reason था उनका घर खाली करने का, so options है, A, their children did not like it, उनके घर, उनका जो घर था, वो बच्चे उनके बच्चे पसंद नहीं कर रहे थे घर को, B, someone in the family died, उनके घर में किसी के death हो गई, इस वाज़े सो घर style of furniture, क्योंकि उनको अपना furniture का style interior थोड़ा बहुत, new change चाहिए था, इसलिए उन्होंने नया घर लिया, या D, they made more money to buy a better house, हो सकता है, उन्होंने कोई बहुत, बहुत पैसा कमा लिया कि अब उनको इससे भी better, इससे भी अच्छा घर कहीं पे खरीदना, so clearly option number C is the right option, उनको नय style of furniture चाहिए था, कुछ interiors में change चाहिए इस वज़े से उन्होंने घर खाली किया, तब जाके अब वो ladies घर में shift हो किया, यह option C is the right option to this question, next, the first thing she thinks the mark is a dash, अब जब ये lady दिवार पर ये mark ये धपा देखती है, वाल पर, तो पहली चीज उसके माइंड में क्या आती है, कि किस च में आती है, a nail, कि उसको लगता है कोई कील ठुकी हुए वाँ पर, B, a snail, snail याने की घोंगा, इसको हिंदी में एक इंसेक्ट होता है, जो बहुत स्लो चलता है, C, a spot, किसी चीज का कोई spot है, कोई धपा है, D, a hole, या फिर कोई छेद है दिवार पर, तो सबसे पहले उसको दि था, a spot, याने कोई इंक का spot, यह दूसरी बार में नहीं, युसको तीसरी बार में पता चला, कि उसने गैस किया कि कोई इंक का spot है, a hole, a hole तो सेकेंड बार में उसने गैस किया था, यहाँ पे question में क्या पूचा गया, first बार में, तो यह first बार कि अगर बात है, तो option number A, a nail is a right option to this question, next, she thinks we have little control over dash, अब यह वाल पे जो मार्क है, इसको देखते देखते देखते, इसके बार में guess करते करते कि इसका निशाने nail है, कि इंक spot है, कि यह कोई hole है, यह सोचते सोचते वो लेडी बहुत इप थिंकिंग में, बहुत थोट्स में चली जाती है, कभी कुछ सोचने लगती है, कभी कुछ सोचने लगती है, तो उसने सोचा, सोचते सोचते वो यह सोचने लगती है, कि हमारे life में किस चीज़ पर हमारा सबसे कम control होता है, यह इस particular चीज़ को अपनी life में हम बिल्कुल भी control नहीं कर सकते, कौन सी वो चीज़ है, our fortunes, यहने हमारी किसमत कि क्या हमें मिलने वाला है, क्या नहीं मिलने वाला, B, our friends, हमारे दोस्तों पर हमारा control नहीं, C, our thoughts, यहने हमारे विचारों पर, D, our possessions, possessions, यहने जो चीज़े हमारी है, for example, यह pen, अगर मैं बोलू, कि I have my possession on this pen, यहने यह pen मेरी है, मैंने खरीदी है, मैंने कमाई है, इस पर किसी और का हक कभी भी नहीं हो सकता, for example, मेरी car, I have a possession on my car, यानि वो car मेरी है, मैंने अपने पैसों से कमाई है, registry भी, जो भी papers है, whatever registry तो घर के होती है, जो भी papers है, उस car के वो सब मेरे नाम पे, कोई भी second person उसको अपने नाम पे नहीं कर सकता, possessions हैने जो particularly चीज़े हमारी होती है, तो option number D Our possessions is the right option, वो सोचती कि जो हमारे possessions याने जो चीज़े सिर्व हमारी है, किसी का उस पर हक नहीं है, वो चीज़ों पर भी हमारा control नहीं है, क्योंकि life में चीज़े ऐसी भी होती हैं, जिसको हम खो देते हैं, हमारा life में किसी भी चीज़े पर control नहीं है, thoughts पर तो है ही नहीं, दो the right option next which of the falling is not one of the possessions she reflects on losing अब वो जब बोलती है कि life में बहुत सरे ऐसे possessions हैने हमारी चीजों होती है जिस पर हमारा control नहीं है फिर वो बहुत सारी चीजों के list बताती है कि मैंने अपनी life में इतनी महंगी महंगी possessions इतनी महंगी महंगी जो मेरी खुद की चीजे थी वो मैंने खो दिये पूरी वह प्रॉपर लिस्ट बहुत सारी चीजों के नाम बताती है अब यहां पर इन options में से आपको उस option को choose करना है जो उसका possession नहीं था याने जो possession उसका नहीं था लिखाया ना not one of the possessions not आपको उसको choose करना है तो option a bagatelle boat bagatelle एक तरीके का board game होता है तो yes यह महंगा सा board game था जो उसने अपनी life में खो दिया था और यह उसने chapter में mention किया है तो यह answer नहीं हो सकता तो इसको cross कर देंगे भी पता है क्योंता है जैसे फर वाले coat होते ना इस ताइब की चीज़े तो फर क्या फर के बार में उसने mention किया था नहीं उसने फर के बार में बिल्कुल भी mention नहीं किया था यह कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जो उसने अपना possession ही खुया है तो yes this is the right option आगे और options लिखते है bird cages यहने चिडियों को रखने वाले मेहंगे लोहे के cages बिंजरे yes यह option था जो उसने mention किया था बट हमें तो not वाला option चूज करना है jewels यहने मेहंगी मेली jewelry opals precious stones ज्वेल्री जेवर यहस तो उसने भी बूला था कि मैने अपनी जीवन में अपने जेवर भी खुए है लेकिन यह समें तो not वाला option चूज करना है तो यह होगा नी which means option number B first is the right option to this question next she says life seems to be वो बोलती कि जो life है जिंदगी है ऐसा लगता है कि डैश options rapid rapid याने जो चीज़ बहुत speed में चलती है रुकती नहीं किसी के लिए तो क्या वो यह बोलती कि life बहुत rapid है speed में है बिल्कुल पलक जपकती ही बिल्कुल बहुत बढ़ जाती आगे है यह है फ़जार है फ़जार वर्ड आपके चाप्टर में यूज हुआ है इसका मतलब होता है confusion यहने जो life है बहुत confused है confused या confusion एक ही बात है यहने life में बहुत सरी चीज़ों को confusion है बहुत सरी mysteries है रहस्ये जो हमें कभी-कभी समझ में नहीं आते हैं see full of waste and repair full of waste and repair का मतलब है मरण और जीवन यहने लोग मरते हैं फिर लोग दूसरे फिर नए लोग पैदा होते हैं फिर कभी लोग मरते हैं फिर दूसरे लोग पैदा होता है तो मरना जीना मरना जीना जीना जिना जिन्दगी में लगा हुआ है या दी ओल अफ दी अबव उपर दिये गए सारे ही ओप्शन तो येस वो कहती है कि जो लाइफ होती है वो रापिड है आने बहुत फास्ट है किसी के लिए नहीं रुकती है पहसाद है कन्फूजिन में बहुत सा रहसे हमारे को समझ में नहीं आते कैसा क्यों हो रहा है हमारी लाइफ में और फुल आफ वेस्ट और रिपेर रहने की मरन और लोगों का जनब मरना जीना लोगों का लगा हुआ है इस दुनिया में तो येस दी आल अफ दी अबव इस राइट ऑप्शन तो दिस क्वेस्टिन नेक्स्ट वाट डज शी विश्टू दू उसकी क्या इच्छ होती है कि मैं ऐसा करूं वो जो लेडी है उसकी बात हो लिये हैं तो उसकी सरफ एक है कि मैं यहाँ पर दूर से अपनी कुरसी पर बैठकर उस वाल पे जो मार्क उसको देखती रहूं सोचती रहूं अलग अलग चीज़े गैस करती रहूं और गहरे अपनी सोच में अपनी विचार में बिल्कुल डूपती जाओं यह उसकी इच्छा है वह चाहती तो एक मिनिट में अपनी कुर्सी से उठकर पास में जाकर देख लेती क दीवार पर मार्क किस चीज़का है लेकिन नहीं दूर से बैठके अपने दिमाग को उसको खर्च करना था डीप दिंकिंग में जाना था तो यही उसकी इच्छा थी इसलिव उटकर देख नहीं रही थी अपनी चेहर से कि वह मार्क दीवार पर किस चीज़का था So option number A is the right option to this question Next The second thing She thinks the mark is First thing तो उसने सोच ली थी कि दीवार पर ये जो mark है ये एक नेल है याने कि एक कील ठुकी हुए अब second thing दूसरी ऐसी कौन सी चीज उसने गेस करी थी कि हाँ नेल तो ने उसकता उसने बुला नहीं पहले उसने सोचा था नेल है फिर उसने सोचा नहीं अगर होता तो एक छोटी सी कील ठुकी होती लेकिन ये थोड़ा सा mark बड़ा है थोड़ा सा बड़ा mark है कील के हिसाब से और बड़ा है तो ये कील तो नहीं हो सकता तो second चीज क्या हो सकती है तो a nail, तो nail तो हो नहीं सकता क्योंकि वो उसने first सोची थी, हमको कॉन थी बतानी है, तो उसने second चीज गेस करी थी mark के बारे में, इंक spot, क्या किसी ink या स्याही का धपा है, ये तो उसने third बार में सोचा था, second बार में नहीं, a hole, क्या कोई छेध है, कोई hole है दीवार में, तो yes, second bar में उसने सोचा था कोई hole है, ऐसा guess किया था an insect, क्या कोई कीड़ा है तो ये उसने, last में उसको उसके husband ने बता है कि स्नेल नाम का insect बैठा हुए वहाँ पे वो भी उसने guess नहीं किया था, सोचा नहीं था, उसको उसके husband ने बताया था so option number C is the right option to this question next the first idea that she decides to come up is अब ये जो लेडी है, वहाँ chair पर बैठके इस दिवार पर जो मार्क है इसको देखकर बहुत सारी चीज़ें कर रही है, बहुत deep thinking कर रही है बहुत जादा गहरी सोच विचार में चली गई है तो बहुत सारे अलग-अलग ideas, अलग-अलग thoughts उसके दमाग में आते है तो एक first idea, first idea का मतलब ये नि कि पहला इसने क्या सोच ना start किया first idea का मतलब कि इसने किस writer के बारे में सबसे पहले come up या ने इसके दमाग में कौन से लेखक के बारे में सबसे पहले आना start हुआ तो उसने relation ले गई अपनी imagination ले गई पैन की तरफ अब पैन से कौन लिखता है लेखक लिखते है राइटर लिखते है तो बस जब इंग पॉर्ट उसने ऐसा गेस किया कि दीवार पे ज़िए मार्क है वो एक इंग स्पॉर्ट है किसी स्याही का मार्क है तो उससे वो राइटर इस पर अपनी imagination लेग गई तो ऐसा कौन सा राइटर ऐसा कौन सा लिखता जिसके बारे में उसने सबसे पहले सोचना स्थार्ट किया तो options है ए डिकिन्स याने क्या चार्ल्स डिकिन्स के बारे में उसने सोचा जी नहीं ऐसा कुछ भी आपके चाप्टर में में मेंशन नहीं हैं बी लॉक क्या लॉक नाम के राइटर के बारे में उसने वेंशन किया था कुछ सोचा नो सी मिल्टन जॉन मिल्टन वो राइटर नहीं थे वो एक पोएट थे पर इनके बारे में उसने इनके बारे में उसने नहीं सोचा डी शेक्सपेर येस शेक्सपेर वो पहले राइ sing when she came into the room अब बहुत देर वो सोच रही थी इस दीवार पर मार्क देखके कुछ-कुछ guessing अपने माइंड में कर रही थी deep imaginations and thoughts में जा चुकी थी suddenly उसके घर में एक चोड़ा सा रूम है वो वहाँ पर जाती है वहाँ पर दे यानि कुछ लोग दे मतलब वहाँ पर कुछ लोग बैठे चैप्टर में बस दे करके बोल दिया गया बट यह नहीं बताए कि यह दे में कौन लोग थे उनके घर में उसका husband होगा कुछ friends होंगे ज जाती है options a religion क्या धर्म के बार में बात कर रहे थे no option b botany botany means the study of plants plants की जो पढ़ाई लिखा योथी उसको botany कैते क्या वह botany के बार में बातचीत कर रहे थे yes वो लोग botany के बार में बातचीत कर रहे थे और भी options देख लेते c philosophy philosophy के बार में deep thinking ideologies के बार में बात कर रहे थे क्या no yeah d archaeology archaeology आने पुराने जमाने में history में जब जमीन में गड़ी हुई कोई सादियों सालों पुरानी को चीज मिलती है तो archaeologist क्या करते है उसको study करते है कि किस time की यह चीज है all those historical facts past के बार में जमीन से grounds जो चीज मिलती है उससे उसकी पढ़ाई को archaeology कहते है तो क्या वो archaeology के बार में बात कर रहे थे no so option no.b botany is the right option to this question next she says that we do all the things except dash to the figure to the figure in our minds वो कहती है हम सारी चीज़े करते हैं इस दुनिया में कोई भी चीज नहीं करते हैं सब चीज करते हैं except यह सरफ एक ही चीज नहीं करते हैं अपने figure in our minds के लिए याने अपने दिमाग को समझने के लिए अपने mind में चीजों को figure out करने के लिए हम सरफ एक ही चीज नहीं करते हैं तो वो कौन सी चीजे हैं जो हम नहीं करते हैं वो हमें यह यह options में से choose करनी है A. Openly adore it हम बिलकुल खुले मन से adore नहीं करते पसंद नहीं करते सारी चीजों को अपने माइंड में उनको समझने की कोशिश नहीं करते क्या ये वो बोलना चाहरी है? नहीं B. Avoid anything to make oneself ridiculous हम कभी भी फालतू चीजों को avoid नहीं कर पाते अगर हम avoid नहीं करते हैं तो हम खुद को ridiculous याने बेवकूफ बर्बेकार बना देते हैं तो क्या इस चीज को हम ignore, मतलब इस चीज को हम नहीं करते हैं exception में क्या ये point आ रहा है? No. C. Protect oneself from idolatry अब idolatry क्यों होता है? idolatry word आता है idol से idol याने मूर्ति हम और मूर्ति पूजा को हम कहते है idolatry याने जो लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं तो वो ये कहते हैं कि हम इस दुनिया में सब कुछ करते हैं सिर्फ अपने आपको idolatry से नहीं बचा पाते protect नहीं कर पाते हैं ये बात वो इसलिए कहते हैं कि क्यों भाई उन राइटर्स को और दुनिया उनकी पूजा करने लगती है जैसे कि जो मूर्ति पूजा करें और फिर उन राइटर्स को बहुत अच्छा लगते कि हमारी तो पूजा और ये पर इससे क्या और है इससे उनके थौट्स स्रिव उनकी नहीं रह जा रहें अब वो लेडी ऐसा सोचती है कि हम सब लोगो का एक शेल होता है हम सब लोगों का एक शेल होता है शेल यानि हम लोग चीज से अलग शेल रहेगा तो यहां question में पूचा जा रहे हैं कि अगर हमें सर्फ हमारे shell के साथ छोड़ दिया जाए तो यह world कैसा है यह world यह दुनिया कैसी है तो options है a confusing and complex यह दुनिया बहुत confusing है complex यह difficult to understand हमारे समझ में नहीं आएगी बी आर्स तो change and control यह दुनिया हमारी हो जाएगी जिसको हम change भी कर सकते हैं और control भी कर सकते हैं इस दुनिया को c full of life यह दुनिया बहुत full of life है यहां पर बहुत enjoyment है बहुत मज़ा है या d airless and shallow airless याने emotionless and shallow याने बिल्कुल यहां पर कोई emotions नहीं है सब लोग surface पर रहते हैं जाधा deep thinking में नहीं जाते तो yes यहां पर वो यह कहती कि अगर हमें हमारे shell के साथ छोड़ दिया जाएगा तो जो दुनिया होगी अगर मेरा में भी देखेंगे मानलों मेरर में देख रहे हैं कोई अच्छी सुन्दर चीज तूट गया वो मेरर तो बचेगा क्या बचेगा सरफ हमारा shell याने जो हम actually reality में हैं तो बोली तो अगर हमारी reality में हमें छोड़ देंगे तो दुनिया हमारे लिए कैसी हो जाएगी बहुत air less and shallow हो जाएगी क्यों क्योंकि हमारा रेल चेहरा दुनिया के सामने आजाएगा अगर मैं boss teacher parents family सब के सामने reality दिखाओं कि मैं actually मुझे पसंद नहीं करेगी तो yes option about deep is the right option to this question next what is the meaning of the term phantom from the lesson आपके story में यह word phantom बार-बार use करा गया है और कई सारे इस पर questions भी बेज़ दें तो इस word का meaning क्या है तो options है a something you think something you think is real but actually it is not कोई ऐसी चीज जो आपको लगता है कि हां real है सच्ची है पर वो होती नहीं हमें सर्व ऐसा लगता है तो वो सारी चीज़े जो हमें लगती है कि real है लेकिन actually होती नहीं है उन्हें हम कहते है phantom so yes first option में हमें हमारा meaning मिली है फिर भी second options और देखते है something actually real कोई सच्ची है नहीं something fake कोई ऐसी चीज जो फेक है yes fake है लेकिन हमको यह फेक होना मतलब completely हमको पता ही है कि यह चीज फेक है लेकिन फैंटम का मतलब है हमें लगता है कि सच्ची है लेकिन होती नहीं हम उसको completely ऐसा नहीं सब्सक्राइब करते हैं जबकि उस पर विश्वास करने लाइग कोई चीज होती नहीं क्योंकि वह actually में real नहीं तो यह भी नहीं होगा something scary कोई चीज दरावनी तो उससे इसका कोई लेने देना नहीं है which means option number a is the right option to this question next the dash point of view governs our life कौन सा point of view हमारी life को govern करते हैं हमारी life को चलाते हैं कौन सी ऐसी चीज है factor है life का जो हमारी life को चला रहा है options है a religious point of view क्या dharmic point of view हमारी जिंदगी को govern कर रहा है चला रहा है भी general general point of view बस general generalizations पर अगर हम बात करें general बातों पर c feminine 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 याने क्या सिर्फ औरते ही है जो हम सब की life को govern कर रहे हैं चला रही है या d masculine या सिर्फ मेल्स आदमी ही है क्या जो हमारी life को चला रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेसिकली यह जो चैप्टर है यह उत्स जमाने में लिखा गया था जब फॉरण में भी हमारी life को govern करता है as per the chapter क्योंकि चैप्टर उस जमाने में लिखा गया था so yes option number D is the right option to this question next where should the phantoms go अब यह जो phantoms यह ने लोगों को लग जो life में चीज़े ऐसी लगती ही कि हाँ यह रियल है बड़ आक्चली होती नहीं तो इन phantoms को कहां जाना चाहिए as per the lady यह जो सोच रहे है our minds in phantoms को मारे दिमाग में जाना चाहिए नहीं बलकि ऐसी चीजों को तो अपने दिमाग से निकालना चाहिए जो अक्चली रियल नहीं और उनको हम समझ बैठे कि यह रियल है तो दिमाग में तो बिलकुल भी नहीं dustbin क्या उनको कचरे के डब्बे में जाना चाहिए क्योंकि रियल ही नहीं और हम अब बेखूफ बनते जा रहे हैं हमको लग रहा है कि चीज़े सही है yes dustbin में जाना चाहिए और exactly यही वर्ड आपके chapter में भी mention है hell नरक में जाना चाहिए क्या नरक में जाए कहीं भी जाया हमें क्या मतलब बेसिकली कचरे के डब्बे में जाना चाहिए the ather, ather मतलब sky आसमान में जाना चाहिए क्या basically कहीं भी जाये बट author ने जो वर्ड यूसके वर्ड दस्बन की इन सारी चीज़ों को कचरे के डब्बे में फिक दिना चाहिए जिनको हम सोचते हैं कि real है बट वह actually real होती नहीं है so option number B is the right option to this question next in some lights the mark seems to dash अब कमरे में जैसे थोड़ी बहुत light पढ़ रही है दीवार पर वह mark lady देख रही है तो जब और light पढ़ने लगती है तो वह mark कैसा दिखने लगता है हमारी उस lady को पहले वह सोचती है nail है फिर सोचती है hole है फिर सोचती कोई ink का spot है फिर फिर जब कुछ light पढ़ती कमरे में फिर वह क्या imagine करती कि मार कभ कैसा दिख रहा है तो options ए project from the wall project from the wall याने दीवार से जब कोई चीज उभरी हुई होती है निकली हुई नजर आती है that is project from the wall याने जब कोई चीज उभरी हुई होती है और जब कोई चीज उभरी हुई होती है तो इसकी क्या दिखती है सोचती है, have irregular borders, क्या वो ऐसा सोचती कि border irregular है, कुछ भी कुछ भी border यानि ऐसी ऐसी उसकी border है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं सोचती वो, grow smaller, जब light पढ़ती तो क्या उसको ऐसा लगता है, कि दीवार पे जो मार के वो छोटा होता जा रहे है, तो ऐसा कुछ भी नहीं हो, उसको ल नेक्स, what does she think she might gain if she realizes what the mark is, उसको क्या लगता है लेडी को, कि उसको क्या मिलेगा, what might, she think she might gain if she realizes what the mark is, एक पॉइंट पे वो गैस करकर कि ठक जाती हो, और उसको असा लगता है, मैं जल्दी सो उठके देखी लेती हूं, कि ये मार्क किस चीज़ का है, लेकिन फिर उसने अप अपको stop किया, क्योंकि उसकी हिच्छा थी कि वो गहरी सोच में डूबे और उसको knowledge मिले, जितना वो सोचेगी, जितना अपने दिमाग को खर्च करेगी, और फिर right option पे आएगी, तो उसको उसने अपने दिमाग चलाया, यूज किया, उसको उससे knowledge बढ़ा, उसके दिमाग क मिलेगा, no, be knowledge कि उसको ग्यान मिलेगा, yes, क्योंकि जब वो सोचेगी, अलग-अलग thoughts में जाएगी, तो कहीं न कहीं, उसको अपने दिमाग खर्च करेगी, जिससे obviously उसको ग्यान, उसको knowledge बढ़ेगा, yes, contentment, यानि क्या satisfaction मिलेगा उसको, नहीं, satisfaction तो उसको एक सेगड मिल जा उसको स्रिव अपने दिमाग खर्च करके knowledge चाहिए था, which means option number B, is the right option to this question, next, what was actually the mark on the wall, अब main question यह आ रहा है, यह जो the mark on the wall था, यानि जो दीवार पर धपा था, वो actually था क्या, वो actually था क्या, options है, a nail, nail तो नहीं था, वो तो उसने पहली बार में सोचा था, B, a hole, क्या वो कोई छेट था दीवार में, वो उसने second time में guess किया था, तो वो भी नहीं था, and ink spot, क्या कोई ink या स्याही का धपा था दीवार पर, नहीं, वो उसने third time में सोचा था, फिर उसने सोचा था, कि दीवार से project हो रहा है, वो भी नहीं था, फिर last में बैटे बैटे बहुत छोटा से insect होता है, तो दीवार पर वो snail बैठा हुआ था, so option number D is the right option to this question, so children here we come to the end of the session, I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में हा गए होंगे, आप चाहें तो हमारे वीडियो दीवार भी देख सकते हैं, वहां ना मिले, तो website पर जाहें, which is magnetbrains.com, also magnetbrains ने e-books भी निकाली, अगर आपको वो e-books चाहिए, तो वीडियो के description box में एक form की link given है, आपको उस form को fill करना है, and our team will get back to you, तब तक के लिए, bye bye and take care.